इस चैप्टर में हम इन सवालों के जवाब देंगे। Marketing कस्टमर वैल्यू को कैसे प्रभावित करती है? कॉर्पोरेट और डिविजनल लेवल्स पर स्ट्रैटेजिक प्लानिंग को कैसे किया जाता है? बिजनेस यूनिट लेवल पर स्ट्रैटेजिक प्लानिंग को कैसे किया जाता है? Marketing प्लान में क्या शामिल होता है? Marketing स्ट्रैटेजीज और प्लान्स बनाना। समय के साथ सही Marketing स्ट्रैटेजीज को बनाए रखने के लिए डिसिप्लिन और फ्लेक्सिबिलिटी दोनों की जरूरत होती है। कंपनीज को एक स्ट्रैटेजी से जुड़े रहना चाहिए, लेकिन उसमें लगातार सुधार भी करते रहना चाहिए। आज की तेजी से बदलती Marketing की दुनिया में सबसे अच्छी लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजीज को पहचानना बहुत ज़रूरी है, लेकिन यह चैलेंजिंग भी है, जैसा कि एचपी ने महसूस किया है। एक एक असली technology pioneer Hewlett Packard HP को हाल के वर्षों में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था, जिसके चलते 2012 में इसे 9.5 बिलियन से ज्यादा का क्वार्टरली चार्ज देना पड़ा, जो कि अब तक का सबसे बड़ा था। इसमें से 8 डॉलर बिलियन इस बात का राइट डाउन था कि उसकी एटी सर्विसेज यूनिट की वैल्यू कम हो गई। इसके पीछे का कारण था ईडीएस का बेहद खराब एक्विजिशन। यूनिट का रेवेन्यू गिर गया जब कस्टमर्स ने बड़े लॉन्ग टर्म आउटसोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट्स को साइन करना बंद कर दिया, जो यूनिट के बिजनेस मॉडल का सबसे अहम हिस्सा थे। ओरेकल के साथ झगड़ा होने और अन्य कारणों के चलते एचपी के बड़े सर्वर्स की बिक्री में गिरावट आई जो बिजनेस कस्टमर्स खरीदते थे। ऐसे मार्केट में जो मच्योर हो रहा था और कुछ अच्छे नए प्रोडक्ट्स नहीं थे, पीसी की बिक्री इतनी धीमी हो गई कि एचपी ने कहा कि वह इस बिजनेस से निकल रहा है। प्रिंटर और इंक की बिक्री गिर गई क्योंकि कंज्यूमर्स ने कम छापना शुरू कर दिया। नई सीईओ मेग विटमन ने कहा कि कंपनी डिजाइन पर ज्यादा ध्यान देगी और पीसी ग्रुप को रिऑर्गेनाइज करेगी ताकि साफ, मिनिमलिस्ट चीजें बने। उन्होंने माना कि कंपनी के पास अभी मोबाइल फोन्स के लिए कोई स्ट्रैटेजी नहीं थी और इस पर काफी काम करना बाकी था। इस चैप्टर में सबसे पहले कई Marketing इंप्लीकेशंस पर नजर डालेंगे जो कस्टमर वैल्यू को बनाने के लिए हैं। प्लानिंग पर कई दृष्टिकोणों को देखेंगे और समझेंगे कि एक फॉर्मल Marketing प्लान को कैसे तैयार किया जाता है। Marketing और कस्टमर वैल्यू। किसी भी बिजनेस का काम है कि वह कस्टमर वैल्यू को ऐसे बनाए कि उससे प्रॉफिट हो। कोई भी कंपनी सिर्फ तभी जीत सकती है जब वह वैल्यू डिलीवरी प्रोसेस को बेहतरीन करे और इंक्रीजिंगली वेल इंफॉर्म्ड बायर्स को सुपीरियर वैल्यू को चुनने, देने और बताने में सक्षम हो। Value delivery process. Marketing के बारे में ट्रेडिशनल लेकिन पुराना नजरिया यह है कि एक कंपनी कुछ बनाती है और फिर उसे बेच देती है और Marketing इस बिक्री प्रक्रिया के दौरान होती है। ऐसा सोचने वाली कंपनियां केवल उन इकोनॉमीज में कामयाब होती हैं जहां माल की कमी हो और कंज्यूमर्स क्वालिटी, फीचर्स या स्टाइल के बारे में ज्यादा ना सोचें, जैसे कि डेवलपिंग मार्केट्स में बेचे जाने वाले बेसिक स्टेपल गुड्स। ऐसी इकोनॉमीज में जहां कई तरह के लोग रहते हैं, जिनमें से सबकी अलग अलग वांट्स, परसेप्शंस, प्रेफरेंसेस और बाइंग क्राइटेरिया होती हैं, एक समझदार कॉम्पिटिटर को वेल डिफाइंड टारगेट मार्केट्स के लिए ऑफरिंग्स को डिजाइन और डिलीवर करना होता है।
इस सोच ने बिजनेस प्रोसेसेस के बारे में एक नया नजरिया दिया है, जिसमें Marketing को प्लानिंग की शुरुआत में रखा जाता है। मेकिंग और सेलिंग पर जोर देने की बजाय अब कंपनीज खुद को वैल्यू डिलीवरी प्रोसेस के एक हिस्से के रूप में देखती हैं। वैल्यू क्रिएशन और डिलीवरी सीक्वेंस को हम तीन हिस्सों में बांट सकते हैं। दो सबसे पहले वैल्यू चुनना एक ऐसा होमवर्क है जो मार्केटर्स को प्रोडक्ट बनने से पहले करना पड़ता है। उन्हें मार्केट को सेगमेंट करना है, सही टारगेट को चुनना है और ऑफरिंग की वैल्यू पोजिशनिंग को बनाना है। यह formula segmentation, targeting, positioning, STP ही स्ट्रैटेजिक Marketing का सार है। दूसरा दौर है वैल्यू प्रदान करने का। Marketing को स्पेसिफिक प्रोडक्ट फीचर्स, प्राइसेस और डिस्ट्रीब्यूशन को पहचानना है। तीसरे दौर का काम है वैल्यू को कम्युनिकेट करना, जिसके लिए इंटरनेट, एडवर्टाइजिंग, सेल्स फोर्स और अन्य कम्युनिकेशन टूल्स का इस्तेमाल करके प्रोडक्ट के बारे में बताया जाता है और उसे प्रमोट किया जाता है। वैल्यू डिलीवरी प्रोसेस प्रोडक्ट बनने से पहले शुरू होती है और डेवलपमेंट के दौरान और लॉन्च के बाद भी चलती रहती है। प्रत्येक दौर में कुछ न कुछ खर्च आता है। द वैल्यू चेन के माइकल पोर्टर ने वैल्यू चेन को एक टूल के रूप में प्रस्तुत किया है, जिसकी मदद से कस्टमर वैल्यू को बढ़ाने के तरीकों को पहचाना जा सकता है। तीन इस मॉडल के अनुसार हर कंपनी कई तरह की एक्टिविटीज को मिलाकर बनी है और ये सब एक्टिविटीज मिलकर किसी प्रोडक्ट को डिजाइन करने, बनाने, मार्केट करने, डिलीवर करने और सपोर्ट करने के लिए की जाती हैं। वैल्यू को बनाने और किसी खास बिजनेस में कॉस्ट का खर्चा उठाने वाली नौ स्ट्रैटेजिकली रेलेवेंट एक्टिविटीज में पांच प्राइमरी और चार सपोर्ट एक्टिविटीज हैं। प्राइमरी एक्टिविटीज ये हैं। एक, इनबाउंड लॉजिस्टिक्स या मटेरियल्स को बिजनेस में लाना। दो, ऑपरेशंस या मटेरियल्स को फाइनल प्रोडक्ट्स में बदलना। तीन, आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स या फाइनल प्रोडक्ट्स को बाहर भेजना। चार, Marketing जिसमें सेल्स भी शामिल है। और पांच, सर्विस। स्पेशलाइज्ड डिपार्टमेंट्स इन सपोर्ट एक्टिविटीज को संभालते हैं। एक, प्रोक्योरमेंट। दो, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट। तीन, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट और चार, फर्म इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर में general management, planning, finance, accounting, legal और गवर्नमेंट अफेयर्स का खर्चा शामिल होता है। कंपनी का काम है यह देखना कि हर वैल्यू क्रिएटिंग एक्टिविटी में कितना खर्चा हो रहा है और उसका परफॉर्मेंस कैसा है, और साथ ही कॉम्पिटिटर्स से इसकी बेंचमार्किंग करना और सुधार के तरीकों को ढूंढना। मैनेजर्स दुनिया की सबसे अच्छी कंपनीज की बेस्ट ऑफ क्लास प्रैक्टिसेस को देख सकते हैं।
इसके लिए उन्हें customers, suppliers, distributors, financial analysts, trade associations और मीडिया से बात करनी चाहिए और देखना चाहिए कि सबसे अच्छा काम कौन करता हुआ लगता है। ज़रूरत हो तो बड़ी से बड़ी कंपनीज भी परफॉर्मेंस को सुधारने के लिए बेंचमार्किंग कर सकती हैं, चाहे दूसरी इंडस्ट्रीज की कंपनीज के साथ ही क्यों ना करना पड़े। जी ने पी जी के साथ साथ ही अपनी खुद की बेस्ट प्रैक्टिसेस बनाते समय बेंचमार्किंग की है। फोर कंपनी की कामयाबी न सिर्फ इस बात पर निर्भर करती है कि हर डिपार्टमेंट अपना काम कितनी अच्छी तरह से करता है, बल्कि इस बात पर भी निर्भर करती है कि को बिजनेस प्रोसेसेस को पूरा करने के लिए कंपनी कितनी अच्छी तरह से डिपार्टमेंटल एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करती है। पांच इन प्रोसेसेस में शामिल हैं। मार्केट सेंसिंग प्रोसेस, मार्केट के बारे में जानकारी इकट्ठा करना और उसके मुताबिक काम करना। न्यू ऑफरिंग रियलाइजेशन प्रोसेस, नए हाई क्वालिटी ऑफरिंग्स को जल्दी से और बजट के भीतर बनाना, रिसर्च करना और लॉन्चिंग करना। Customer acquisition process, target markets को डिफाइन करना और नए कस्टमर्स की तलाश करना। Customer relationship management process, individual customers के साथ गहरी समझ बनाना, संबंध बनाना और offerings. Fulfilment management process, orders को रिसीव करना और अप्रूव करना, माल को समय पर भेजना और पेमेंट लेना। द वैल्यू चेन के माइकल पोर्टर ने वैल्यू चेन को एक टूल के रूप में प्रस्तुत किया है जिसकी मदद से कस्टमर वैल्यू को बढ़ाने के तरीकों को पहचाना जा सकता है। तीन इस मॉडल के अनुसार हर कंपनी कई तरह की एक्टिविटीज को मिलाकर बनी है और ये सब एक्टिविटीज मिलकर किसी प्रोडक्ट को डिजाइन करने, बनाने, मार्केट करने, डिलीवर करने और सपोर्ट करने के लिए की जाती हैं। वैल्यू को बनाने और किसी खास बिजनेस में कॉस्ट का खर्चा उठाने वाली नौ स्ट्रैटेजिकली रेलेवेंट एक्टिविटीज में पांच प्राइमरी और चार सपोर्ट एक्टिविटीज हैं। प्राइमरी एक्टिविटीज ये हैं। एक, इनबाउंड लॉजिस्टिक्स या मटेरियल्स को बिजनेस में लाना। दो, ऑपरेशंस या मटेरियल्स को फाइनल प्रोडक्ट्स में बदलना। तीन, आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स या फाइनल प्रोडक्ट्स को बाहर भेजना। चार, Marketing जिसमें सेल्स भी शामिल है। और पांच, सर्विस। स्पेशलाइज्ड डिपार्टमेंट्स इन सपोर्ट एक्टिविटीज को संभालते हैं। एक, प्रोक्योरमेंट। दो, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट। तीन, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट और चार, फर्म इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर में general management, planning, finance, accounting, legal और गवर्नमेंट अफेयर्स का खर्चा शामिल होता है। कंपनी का काम है यह देखना कि हर वैल्यू क्रिएटिंग एक्टिविटी में कितना खर्चा हो रहा है और उसका परफॉर्मेंस कैसा है और साथ ही कॉम्पिटिटर्स से इसकी बेंचमार्किंग करना और सुधार के तरीकों को ढूंढना। मैनेजर्स दुनिया की सबसे अच्छी कंपनीज की बेस्ट ऑफ क्लास प्रैक्टिसेस को देख सकते हैं।
इसके लिए उन्हें customers, suppliers, distributors, financial analysts, trade associations और मीडिया से बात करनी चाहिए और देखना चाहिए कि सबसे अच्छा काम कौन करता हुआ लगता है। ज़रूरत हो तो बड़ी से बड़ी कंपनीज भी परफॉर्मेंस को सुधारने के लिए बेंचमार्किंग कर सकती हैं, चाहे दूसरी इंडस्ट्रीज की कंपनीज के साथ ही क्यों ना करना पड़े। जी ने पी जी के साथ साथ ही अपनी खुद की बेस्ट प्रैक्टिसेस बनाते समय बेंचमार्किंग की है।
4.
कंपनी की कामयाबी न सिर्फ इस बात पर निर्भर करती है कि हर डिपार्टमेंट अपना काम कितनी अच्छी तरह से करता है, बल्कि इस बात पर भी निर्भर करती है कि को बिजनेस प्रोसेसेस को पूरा करने के लिए कंपनी कितनी अच्छी तरह से डिपार्टमेंटल एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करती है। पांच इन प्रोसेसेस में शामिल हैं। मार्केट सेंसिंग प्रोसेस, मार्केट के बारे में जानकारी इकट्ठा करना और उसके मुताबिक काम करना। न्यू ऑफरिंग रियलाइजेशन प्रोसेस, नए हाई क्वालिटी ऑफरिंग्स को जल्दी से और बजट के भीतर बनाना, रिसर्च करना और लॉन्चिंग करना। Customer acquisition process, target markets को डिफाइन करना और नए कस्टमर्स की तलाश करना। Customer relationship management process, individual customers के साथ गहरी समझ बनाना, संबंध बनाना और offerings. Fulfilment management process, orders को रिसीव करना और अप्रूव करना, माल को समय पर भेजना और पेमेंट लेना। मजबूत कंपनीज अपने वर्क फ्लोज को कर रही हैं। मजबूत कंपनीज अपने वर्क फ्लोज को फिर से डिजाइन कर रही हैं और हर प्रोसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होने के लिए क्रॉस फंक्शनल टीम्स बना रही हैं। छह फोर्ड ने एक क्रॉस फंक्शनल टीम बनाई जिसने हर व्हीकल में 30 परसेंट पानी कम इस्तेमाल करने में मदद की। सात एट टी, लेक्सस नेक्सस और विटनी ने अपने एम्प्लॉयीज को क्रॉस फंक्शनल टीम्स में बदल दिया है। Cross functional teams non profit और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस में भी काम करती हैं।
8.
किसी कंपनी को सप्लायर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स और कस्टमर्स की वैल्यू चेन्स में भी अपने ऑपरेशन से बाहर जाकर कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस को देखना चाहिए। आज बहुत सी कंपनीज ने स्पेसिफिक सप्लायर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स के साथ पार्टनरशिप की है ताकि वह एक बेहतरीन वैल्यू डिलीवरी नेटवर्क बना सकें, जिसे सप्लाई चेन भी कहा जाता है।
Core competencies.
आज कंपनीज कम महत्वपूर्ण रिसोर्सेज को आउटसोर्स कर देती हैं अगर उन्हें इससे बेहतर क्वालिटी या कम लागत मिल सकती है। यहाँ सबसे अहम बात यह है कि कंपनी अपने रिसोर्सेज और कॉम्पिटेंसीज को, जो कि बिजनेस का बहुत ज़रूरी हिस्सा है, उन्हें खुद के पास रखे और उन्हें विकसित करे। कई टेक्सटाइल, केमिकल और computer electronic product firms offshore manufacturers का इस्तेमाल करती हैं और प्रोडक्ट डिजाइन और डेवलपमेंट तथा Marketing, जो उनकी कोर कॉम्पिटेंसीज हैं, पर ध्यान देती हैं।
कोर कॉम्पिटेंसी में तीन विशेषताएं होती हैं। एक, यह कॉम्पिटिटिव एडवांटेज का एक सोर्स है और परसीव्ड कस्टमर बेनिफिट्स में एक अहम योगदान देती है। दो, इसके बहुत से मार्केट्स में एप्लीकेशंस होते हैं। और तीन, कॉम्पिटिटर्स के लिए इसकी नकल करना मुश्किल होता है। कॉम्पिटिटिव एडवांटेज का साथ देते हैं डिस्टिंक्टिव कैपेबिलिटीज या बड़ी बिजनेस प्रोसेसेस में बेहतर होना। वॉर्टन के जॉर्ज डे कहते हैं कि मार्केट ड्रिवन ऑर्गेनाइजेशंस तीन मुख्य क्षमताओं, डिस्टिंक्टिव कैपेबिलिटीज में आगे होते हैं: मार्केट सेंसिंग, कस्टमर लिंकिंग और चैनल बॉन्डिंग। नो मार्केट सेंसिंग के बारे में डे कहते हैं कि कई बार बहुत बड़े अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स वीक सिग्नल्स के रूप में किसी बिजनेस के दूरदराज वाले हिस्सों, पेरिफेरी से आते हैं। दस वह पेरिफेरल विजन को ऐसे विकसित करने की बात करते हैं जिसमें सिस्टमैटिकली रूप से तीन सवाल पूछे जाते हैं जो बीते हुए समय से सीखने, वर्तमान का मूल्यांकन करने और भविष्य के बारे में सोचने से संबंधित हैं। Businesses को शायद खुद को फिर से व्यवस्थित करने की जरूरत होगी ताकि वह कोर कॉम्पिटेंसीज को बढ़ा सकें। रियलाइनमेंट के तीन चरण हैं। एक, बिजनेस कॉन्सेप्ट या बिग आइडिया को फिर से डिफाइन करना। दो, बिजनेस स्कोप को फिर से आकार देना, कई बार जियोग्राफिकली भी। एंड तीन, कंपनी के ब्रांड आइडेंटिटी को फिर से पोजिशनिंग करना। पीबॉडी एनर्जी ने एक नया ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बनाया जिसमें अमेरिकास, ऑस्ट्रेलिया और एशिया में जियोग्राफिक बिजनेस यूनिट्स बनाई गईं ताकि वह दुनिया भर में इसकी बढ़ती पहचान को दिखा पाए। ग्यारह बिजनेस में होने वाले बदलावों के कारण अक्सर रिलाइनमेंट और रीस्ट्रक्चरिंग जरूरी हो जाता है, जैसा कि पैनासोनिक और दूसरी जापानीज टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक कंपनीज को लगा। पैनासोनिक जैसे जैसे पैनासोनिक 2018 में अपनी एक सौवीं एनिवर्सरी के करीब आ रहा है, उसे अभूतपूर्व चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, खास तौर पर लगभग 19 डॉलर बिलियन का बहुत बड़ा नुकसान जो 2011 और 2012 में हुआ था। कई सालों तक इसकी आइडियाज फॉर लाइफ पोजिशनिंग से इनोवेशन मिलता रहा और इसने कई सफल प्रोडक्ट्स बनाए, जैसे कि इसका मजबूत टफबुक नोटबुक कंप्यूटर्स। इसके टेलीविजन सेट्स और दूसरे होम इलेक्ट्रॉनिक्स को परेशानी होने लगी जब इकोनॉमी खराब हो गई और साथ ही कंज्यूमर्स ने फ्लैट स्क्रीन एलसीडी टेलीविजन्स को सिर्फ एक चीज मानना शुरू कर दिया। इसके साथ ही एक मजबूत येन और जापान में मैन्युफैक्चरिंग की ज्यादा लागत के कारण पैनासोनिक के लिए कीमत में कंपटीशन करना मुश्किल हो गया था। एक खास जगह को लेकर होने वाले झगड़े से पैदा हुई एंटी जापानीज सेंटिमेंट चाइना में इसकी राह में एक बड़ी मुश्किल बन गई। आखिर में को 2009 में खरीदने के कारण, जो कि कंपनी के ग्रीन एनर्जी प्रोडक्ट्स को ज्यादा बेचने में मदद के लिए किया गया था, निराशाजनक रहा। 2012 के अंत में नए प्रेसिडेंट ने एक बड़ी रीस्ट्रक्चरिंग की जिसमें जापान में मैन्युफैक्चरिंग को कम किया गया, विदेशों में मोबाइल फोन मार्केट को छोड़ दिया गया और इन्वेस्टमेंट को सोलर पैनल्स और रिचार्जेबल बैटरीज में घटा दिया गया। ने जोर दिया कि पैनासोनिक बिजनेस यूनिट्स को व्यवस्थित करेगी और सिर्फ रेवेन्यू ग्रोथ की जगह प्रॉफिट पर ज्यादा ध्यान देगी। स्ट्रैटेजिक प्लानिंग की केंद्रीय भूमिका।
ऐतिहासिक रूप से केवल कुछ चुनिंदा कंपनीज ही मास्टर मार्केटर्स के रूप में जानी जाती हैं। देखें टेबल दो दशमलव एक। ये कंपनीज कस्टमर पर ध्यान देती हैं और बदलती ज़रूरतों के लिए जवाबदेह तरीके से ऑर्गेनाइज्ड होती हैं। इन सभी में अच्छे से भरे हुए Marketing डिपार्टमेंट्स होते हैं और दूसरे डिपार्टमेंट्स भी यह मानते हैं कि कस्टमर राजा है। इनमें अक्सर Marketing लीडरशिप भी मजबूत होती है, जो एक सफल सीएमओ के रूप में सामने आती है। देखें marketing memo, what does it take to be a successful CMO. यह सुनिश्चित करने के लिए कि वे सही एक्टिविटीज को पूरा करें, मार्केटर्स को तीन की एरियाज में स्ट्रैटेजिक प्लानिंग को प्राथमिकता देनी चाहिए। एक, Businesses को एक इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो की तरह मैनेज करना। दो, मार्केट के ग्रोथ रेट और उस मार्केट में कंपनी की पोजीशन का मूल्यांकन करना। और तीन, एक स्ट्रैटेजी बनाना। कंपनी को हर बिजनेस के लॉन्ग रन ऑब्जेक्टिव्स को पाने के लिए एक गेम प्लान बनाना ही चाहिए। ज्यादातर बड़ी कंपनीज चार ऑर्गेनाइजेशनल लेवल से मिलकर बनी होती हैं। एक, कॉर्पोरेट, दो, डिवीजन, तीन, बिजनेस यूनिट और चार, प्रोडक्ट। कॉर्पोरेट हेडक्वार्टर्स एक कॉर्पोरेट स्ट्रैटेजिक प्लान डिजाइन करने के लिए जिम्मेदार होता है जो पूरे एंटरप्राइज को आगे ले जाता है। यह प्रत्येक डिवीजन को रिसोर्सेज को कितना एलोकेट करना है और किन Businesses को शुरू करना या खत्म करना है के बारे में निर्णय करता है। प्रत्येक डिवीजन प्रत्येक बिजनेस यूनिट के लिए फंड्स के एलोकेशन को सम्मिलित करता हुआ एक प्लान बनाता है। प्रत्येक बिजनेस यूनिट एक स्ट्रैटेजिक प्लान बनाता है ताकि यूनिट का भविष्य प्रॉफिट से भरा हो। आखिर में प्रत्येक product level, product line, brand अपने उद्देश्यों को पाने के लिए एक Marketing प्लान बनाता है। Marketing प्लान Marketing के प्रयासों को डायरेक्ट और कोऑर्डिनेट करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण साधन है। यह दो लेवल्स पर काम करता है, स्ट्रैटेजिक और tactical. Strategic marketing plan target markets और फर्म के वैल्यू प्रपोजिशन को बताता है, जो बाजार में सबसे अच्छे अपॉर्चुनिटीज के विश्लेषण पर आधारित होता है। Tactical marketing plan marketing tactics को बताता है, जिसमें product features, promotion, merchandising, pricing, sales channels और सर्विस शामिल हैं। स्ट्रैटेजिक प्लानिंग का पूरा प्लानिंग, इंप्लीमेंटेशन और कंट्रोल साइकिल फिगर दो दशमलव एक में दिखाया गया है। इसके बाद हम ऑर्गेनाइजेशन के चारों लेवल्स पर प्लानिंग के बारे में सोचते हैं।
Corporate and division strategic planning.
चाहे कॉर्पोरेट हेडक्वार्टर्स अपनी बिजनेस यूनिट्स को अपने गोल्स और स्ट्रैटेजीज बनाने दे या इसमें उनकी मदद करे, सभी कॉर्पोरेट हेडक्वार्टर्स चार प्लानिंग एक्टिविटीज करते हैं। कॉर्पोरेट मिशन को डिफाइन करना, स्ट्रैटेजिक बिजनेस यूनिट्स बनाना, प्रत्येक स्ट्रैटेजिक बिजनेस यूनिट को रिसोर्सेज एलोकेट करना, ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज का मूल्यांकन करना। आइए इनमें से प्रत्येक प्रोसेस पर एक नजर डालते हैं।
Marketing memo. What does it take to be a successful CMO?
Chief marketing officers CMOs के सामने यह चुनौती है कि कामयाबी के कारण कई और विविध हैं।
सीएमओज में बहुत अच्छी क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव स्किल्स होनी चाहिए, उनका एटीट्यूड इंडिपेंडेंट और एंटरप्रेन्योरियल होना चाहिए, साथ ही दूसरे डिपार्टमेंट्स के साथ मिलकर काम करना आना चाहिए और उन्हें कंज्यूमर्स का वॉइस समक्ष लाना चाहिए और साथ ही इस बात की गहरी समझ भी होनी चाहिए कि Marketing कैसे वैल्यू बनाती है। टू थर्ड्स ऑफ टॉप सीएमओज मानते हैं कि रिटर्न Marketing इन्वेस्टमेंट 2015 में उनके प्रभावी होने का मुख्य पैमाना होगा। एक सर्वे में 200 सीनियर लेवल Marketing एग्जीक्यूटिव से पूछा गया कि कौन सी इन्नेट और लर्न क्वालिटी सबसे अहम थीं, जिससे ये जवाब मिले।
Innate qualities.
जोखिम उठाने वाला, निर्णय लेने का इच्छुक,
Problem solving ability.
बदलाव लाने वाला,
Results oriented. Learned qualities. Global experience. Multi channel expertise. Cross industry experience. Digital focus. Results oriented.
Marketing experts George Day और रॉबर्ट मैलकम मानते हैं कि आने वाले सालों में तीन शक्तियां सीएमओ का रोल बदल देंगी। एक, प्रेडिक्टेबल मार्केटप्लेस ट्रेंड्स, दो, सी स्विट का चेंजिंग रोल और तीन, इकोनॉमी और ऑर्गेनाइजेशनल डिजाइन के बारे में अनिश्चितता। वह किसी भी सक्सेसफुल सीएमओ के लिए पांच प्रायोरिटीज बताते हैं। कंपनी के फ्यूचर के लिए दूरदर्शिता के साथ काम करे, एडेप्टिव Marketing कैपेबिलिटीज बनाए, Marketing टैलेंट के लिए लड़ाई में जीत हासिल करे, सेल्स के साथ अलाइनमेंट को मजबूत करे, Marketing पे होने वाले खर्चे के रिटर्न्स की जवाबदेही ले। शायद किसी भी सीएमओ के लिए सबसे अहम रोल है कि ऐसे बिजनेस डिसीजंस में जो कस्टमर टच पॉइंट, जहां कस्टमर सीधे या घुमाकर कंपनी के साथ बात करता है, को प्रभावित करते हों, कस्टमर्स पर्सपेक्टिव लाना। इन कस्टमर इनसाइट्स में ज्यादा से ज्यादा ग्लोबल फोकस होना चाहिए। जैसा कि एक टॉप एग्जीक्यूटिव सर्च फर्म के लीडर ने कहा, आने वाले समय के सीएमओ को ग्लोबल और इंटरनेशनल एक्सपीरियंस होना चाहिए। यह बिना विदेश में रहे भी किया जा सकता है, लेकिन उन मार्केट्स में जाने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इससे आपकी आंखें बिजनेस करने के नए तरीकों को देख पाती हैं, कल्चरल सेंसिटिविटी बढ़ती है और फ्लेक्सिबिलिटी आती है। कॉर्पोरेट मिशन को डिफाइन करना। एक ऑर्गेनाइजेशन किसी काम को पूरा करने के लिए होती है, जैसे कार बनाना, पैसे लेंड करना, रात भर रुकने की जगह देना। समय के साथ नए अपॉर्चुनिटीज या बाजार की परिस्थितियों के जवाब में मिशन बदल सकता है। Amazon.com ने अपना मिशन बदल दिया है। अब यह दुनिया का सबसे बड़ा बुक स्टोर होने की जगह दुनिया का सबसे बड़ा ऑनलाइन स्टोर बनना चाहती है। ईबे ने ऑनलाइन ऑक्शंस फॉर कलेक्टर्स से बदलकर हर तरह के माल के लिए ऑनलाइन ऑक्शन चलाना शुरू कर दिया। डंकिन डोनट्स ने अपना फोकस डोनट्स से हटाकर कॉफी पर डाल दिया। अपने मिशन को डिफाइन करने के लिए एक कंपनी को पीटर ड्रकर के क्लासिक क्वेश्चंस पर विचार करना चाहिए। तेरह, What is our business?
Who is the customer? What is of value to the customer? What will our business be? What should our business be?
ये आसान लगने वाले सवाल कंपनीज के सामने आने वाले सबसे मुश्किल सवाल हो सकते हैं।
सक्सेसफुल कंपनीज लगातार ये सवाल करते हैं और इनके जवाब देते हैं।
Business definition.
कंपनीज अक्सर अपने को प्रोडक्ट्स के आधार पर डिफाइन करती हैं। वे ऑटो बिजनेस में हैं या क्लोथिंग बिजनेस में। एक बिजनेस के मार्केट डेफिनेशंस हालांकि बिजनेस को एक कस्टमर सेटिस्फाइंग प्रोसेस के रूप में बताते हैं। प्रोडक्ट्स बदल जाते हैं, बेसिक नीड्स और कस्टमर ग्रुप्स हमेशा रहते हैं। इस जरूरत को ट्रांसपोर्टेशन पूरी करती है। घोड़ा और गाड़ी, गाड़ी, रेलगाड़ी, हवाई जहाज, जहाज और ट्रक ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो इस जरूरत को पूरा करते हैं। सोचिए कैसे स्टील केस अपने बिजनेस को मार्केट डेफिनेशन के नजरिए से देखती है।
Steelcase.
स्टील केस, जो ऑफिस फर्नीचर की दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है, अपने को ऑफिस एनवायरनमेंट्स में वर्क एक्सपीरियंस को बेहतर बनाने में वैश्विक अगुवा कहती है। पूर्व सीईओ जेम्स हैकेट अपने बिजनेस को ब्रॉडली डिफाइन करते हुए कहते हैं, इससे हमें काम के बारे में बहुत सी जानकारियां मिली जिन्हें हमने ऑफिस से आगे होम ऑफिसेस, स्कूल्स और हेल्थ केयर फैसिलिटीज को बेहतर बनाने में इस्तेमाल किया। स्टील केस इन जानकारियों को हासिल करने के लिए तेईस लोगों की एक रिसर्च टीम का इस्तेमाल करती है और इंटरव्यूज और सर्वेस कराती है, ऑफिस की एक्टिविटीज को फिल्म करती है और सेंसर्स का इस्तेमाल करती है ताकि यह नापा जा सके कि वर्कर्स रूम्स और फर्निशिंग्स का कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। उदाहरण के लिए, फर्म्स कम क्यूबिकल्स और फाइलिंग कैबिनेट्स ऑर्डर कर रही हैं और ज्यादा बेंचेस, टेबल्स और कैफे सीटिंग मांग रही हैं ताकि एम्प्लॉयज ब्रेनस्टॉर्म और कोलैबोरेट कर सकें। हैकेट इस बदलाव को आई फिक्स्ड से वी मोबाइल वाली मेंटालिटी में बदलाव के रूप में बताते हैं। बढ़ा हुआ परफॉर्मेंस कंपनी का मुख्य गोल है। अगर स्टील केस यह सोचती है कि इससे वर्कर्स ज्यादा खुश और प्रोडक्टिव हो जाएंगे, तो वह एक फर्म को कॉन्विंस कर सकती है कि वे अपने ऑफिस फर्नीचर को मॉडर्नाइज और अपग्रेड करें। Businesses को कस्टमर्स की नीड्स के आधार पर देखने से ग्रोथ के एडिशनल अपॉर्चुनिटीज के बारे में पता चल सकता है। टेबल दो दशमलव दो में ऐसी कंपनीज दी गई हैं जो प्रोडक्ट डेफिनेशन से मार्केट डेफिनेशन की तरफ बढ़ी हैं। टारगेट मार्केट डेफिनेशन में अक्सर किसी प्रोडक्ट या सर्विस को अभी के मार्केट में बेचने पर फोकस होता है। पेप्सी अपना टारगेट मार्केट उन सब लोगों के रूप में डिफाइन कर सकती है जो कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक्स पीते हैं और इसलिए कॉम्पिटिटर्स दूसरी कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक कंपनीज होंगी। हालांकि स्ट्रैटेजिक मार्केट डेफिनेशन में पोटेंशियल मार्केट पर भी फोकस होता है। अगर पेप्सी उन सभी लोगों के बारे में सोचे जो अपनी प्यास बुझाने के लिए शायद कुछ पीना चाहें, तो इसका कंपटीशन होगा non carbonated soft drinks, bottled water, fruit juices, tea और कॉफी।
Steelcase.
स्टील केस, जो ऑफिस फर्नीचर की दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है, अपने को ऑफिस एनवायरनमेंट्स में वर्क एक्सपीरियंस को बेहतर बनाने में वैश्विक अगुवा कहती है। पूर्व सीईओ जेम्स हैकेट अपने बिजनेस को ब्रॉडली डिफाइन करते हुए कहते हैं, इससे हमें काम के बारे में बहुत सी जानकारियां मिली जिन्हें हमने ऑफिस से आगे होम ऑफिसेस, स्कूल्स और हेल्थ केयर फैसिलिटीज को बेहतर बनाने में इस्तेमाल किया। स्टील केस इन जानकारियों को हासिल करने के लिए तेईस लोगों की एक रिसर्च टीम का इस्तेमाल करती है और इंटरव्यूज और सर्वेस कराती है, ऑफिस की एक्टिविटीज को फिल्म करती है और सेंसर्स का इस्तेमाल करती है ताकि यह नापा जा सके कि वर्कर्स रूम्स और फर्निशिंग्स का कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। उदाहरण के लिए, फर्म्स कम क्यूबिकल्स और फाइलिंग कैबिनेट्स ऑर्डर कर रही हैं और ज्यादा बेंचेस, टेबल्स और कैफे सीटिंग मांग रही हैं ताकि एम्प्लॉयज ब्रेनस्टॉर्म और कोलैबोरेट कर सकें। हैकेट इस बदलाव को आई फिक्स्ड से वी मोबाइल वाली मेंटालिटी में बदलाव के रूप में बताते हैं। बढ़ा हुआ परफॉर्मेंस कंपनी का मुख्य गोल है। अगर स्टील केस यह सोचती है कि इससे वर्कर्स ज्यादा खुश और प्रोडक्टिव हो जाएंगे, तो वह एक फर्म को कॉन्विंस कर सकती है कि वे अपने ऑफिस फर्नीचर को मॉडर्नाइज और अपग्रेड करें। Businesses को कस्टमर्स की नीड्स के आधार पर देखने से ग्रोथ के एडिशनल अपॉर्चुनिटीज के बारे में पता चल सकता है। टेबल दो दशमलव दो में ऐसी कंपनीज दी गई हैं जो प्रोडक्ट डेफिनेशन से मार्केट डेफिनेशन की तरफ बढ़ी हैं। टारगेट मार्केट डेफिनेशन में अक्सर किसी प्रोडक्ट या सर्विस को अभी के मार्केट में बेचने पर फोकस होता है। पेप्सी अपना टारगेट मार्केट उन सब लोगों के रूप में डिफाइन कर सकती है जो कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक्स पीते हैं और इसलिए कॉम्पिटिटर्स दूसरी कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक कंपनीज होंगी। हालांकि स्ट्रैटेजिक मार्केट डेफिनेशन में पोटेंशियल मार्केट पर भी फोकस होता है। अगर पेप्सी उन सभी लोगों के बारे में सोचे जो अपनी प्यास बुझाने के लिए शायद कुछ पीना चाहें, तो इसका कंपटीशन होगा non carbonated soft drinks, bottled water, fruit juices, tea और कॉफी। मिशन स्टेटमेंट बनाना। एक साफ, सुविचारित मिशन स्टेटमेंट जिसे मैनेजर्स, एम्प्लॉयीज और अक्सर कस्टमर्स के साथ मिलकर बनाया और शेयर किया गया हो, उद्देश्य, पर्पस, दिशा, डायरेक्शन और मौका, अपॉर्चुनिटी का बोध कराता है। यह अपने सबसे बेहतरीन रूप में किसी विजन को दर्शाता है, एक ऐसा इम्पॉसिबल ड्रीम जो अगले दस से बीस सालों के लिए रास्ता दिखाता है। सोनी के पूर्व प्रेसिडेंट आकियो चाहते थे कि सबको पर्सनल पोर्टेबल साउंड मिले, इसलिए उनकी कंपनी ने वॉकमैन और पोर्टेबल सीडी प्लेयर्स बनाए। फ्रेड स्मिथ चाहते थे कि मेल यूनाइटेड स्टेट्स में कहीं भी अगले दिन सुबह दस बजकर तीस मिनट बजे से पहले पहुंच जाए, इसलिए उन्होंने फेडेक्स बनाई। अच्छे मिशन स्टेटमेंट्स की पांच बड़ी विशेषताएं होती हैं।
वे थोड़े ही गोल्स पर फोकस करते हैं। किसी अस्पष्ट मिशन स्टेटमेंट की तुलना करें, टोटल ब्रांड वैल्यू बनाने के लिए इनोवेटिंग करके कस्टमर वैल्यू और कस्टमर लीडरशिप को हमारे कॉम्पिटिटर्स से ज़्यादा तेजी से, बेहतर और पूरी तरह से देने के लिए गूगल के महत्वाकांक्षी लेकिन ज़्यादा फोकस्ड मिशन स्टेटमेंट से दुनिया की जानकारी को ऑर्गेनाइज करके इसे यूनिवर्सली एक्सेसिबल और यूजफुल बनाने के लिए। वे कंपनी की मेजर पॉलिसीज और वैल्यूज पर जोर देते हैं। इंडिविजुअल डिस्क्रेशन की जगह को कम करने से एम्प्लॉयीज महत्वपूर्ण मामलों में लगातार एक ही तरह से काम करने के लिए प्रेरित होते हैं। वे उन मेजर कॉम्पिटिटिव स्फेयर्स को डिफाइन करते हैं जिनमें कंपनी काम करेगी। टेबल दो दशमलव तीन में ऐसे कुछ की कॉम्पिटिटिव डायमेंशंस दिए गए हैं जिन्हें मिशन स्टेटमेंट्स में शामिल किया जा सकता है। वे लॉन्ग टर्म व्यू लेते हैं। मैनेजमेंट को मिशन तभी बदलना चाहिए जब वह रेलेवेंट न रहे। वे जितने शॉर्ट, मेमोरेबल और मीनिंगफुल हों, उतना ही अच्छा है। Marketing consultant guy mission statements की जगह तीन चार शब्द वाले कॉर्पोरेट मंत्रास बनाने की बात करते हैं, जैसे मैरी के लिए enriching women's lives. Mission statement बनाना। एक साफ, सुविचारित मिशन स्टेटमेंट जिसे मैनेजर्स, एम्प्लॉयीज और अक्सर कस्टमर्स के साथ मिलकर बनाया और शेयर किया गया हो, उद्देश्य, पर्पस, दिशा, डायरेक्शन और मौका, अपॉर्चुनिटी का बोध कराता है। यह अपने सबसे बेहतरीन रूप में किसी विजन को दर्शाता है, एक ऐसा इम्पॉसिबल ड्रीम जो अगले 10 से 20 सालों के लिए रास्ता दिखाता है। सोनी के पूर्व प्रेसिडेंट आकियो चाहते थे कि सबको पर्सनल पोर्टेबल साउंड मिले, इसलिए उनकी कंपनी ने वॉकमैन और पोर्टेबल सीडी प्लेयर्स बनाए। फ्रेड स्मिथ चाहते थे कि मेल यूनाइटेड स्टेट्स में कहीं भी अगले दिन सुबह दस बजकर तीस मिनट बजे से पहले पहुंच जाए, इसलिए उन्होंने फेडेक्स बनाई। अच्छे मिशन स्टेटमेंट्स की पांच बड़ी विशेषताएं होती हैं। वे थोड़े ही गोल्स पर फोकस करते हैं। किसी अस्पष्ट मिशन स्टेटमेंट की तुलना करें, टोटल ब्रांड वैल्यू बनाने के लिए इनोवेटिंग करके कस्टमर वैल्यू और कस्टमर लीडरशिप को हमारे कॉम्पिटिटर्स से ज़्यादा तेजी से, बेहतर और पूरी तरह से देने के लिए गूगल के महत्वाकांक्षी लेकिन ज़्यादा फोकस्ड मिशन स्टेटमेंट से दुनिया की जानकारी को ऑर्गेनाइज करके इसे यूनिवर्सली एक्सेसिबल और यूजफुल बनाने के लिए। वे कंपनी की मेजर पॉलिसीज और वैल्यूज पर जोर देते हैं। इंडिविजुअल डिस्क्रेशन की जगह को कम करने से एम्प्लॉयीज महत्वपूर्ण मामलों में लगातार एक ही तरह से काम करने के लिए प्रेरित होते हैं। वे उन मेजर कॉम्पिटिटिव स्फेयर्स को डिफाइन करते हैं जिनमें कंपनी काम करेगी। टेबल दो दशमलव तीन में ऐसे कुछ की कॉम्पिटिटिव डायमेंशंस दिए गए हैं जिन्हें मिशन स्टेटमेंट्स में शामिल किया जा सकता है। वे लॉन्ग टर्म व्यू लेते हैं।
मैनेजमेंट को मिशन तभी बदलना चाहिए जब वह रेलेवेंट न रहे। वे जितने शॉर्ट, मेमोरेबल और मीनिंगफुल हों, उतना ही अच्छा है। Marketing consultant guy mission statements की जगह तीन चार शब्द वाले कॉर्पोरेट मंत्रास बनाने की बात करते हैं, जैसे मैरी के लिए enriching women's lives. Mission statements में कॉम्पिटिटिव टेरिटरी और बाउंड्रीज को डिफाइन करना। इंडस्ट्री, कुछ कंपनीज केवल एक ही इंडस्ट्री में काम करती हैं, कुछ रिलेटेड इंडस्ट्रीज में काम करती हैं, कुछ केवल इंडस्ट्रियल गुड्स, कंज्यूमर गुड्स या सर्विसेज में और कुछ किसी भी इंडस्ट्री में काम करती हैं। कैटरपिलर इंडस्ट्रियल मार्केट पर ध्यान देती है, जॉन डीरे इंडस्ट्रियल और कंज्यूमर मार्केट्स दोनों में काम करती है। प्रोडक्ट्स और एप्लीकेशंस, फर्म्स उन प्रोडक्ट्स और एप्लीकेशंस की रेंज डिफाइन करती हैं जिनकी वे सप्लाई करेंगी। सेंट जूड मेडिकल का मिशन है दुनिया भर में उन लोगों के हाथों में मेडिकल टेक्नोलॉजी और सर्विसेज को विकसित करना जो कार्डियक, न्यूरोलॉजिकल और क्रोनिक पेन के पेशेंट्स का इलाज करते हैं। हम ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि हम जहां भी संभव हो रिस्क को कम करके और हर पेशेंट के सक्सेसफुल आउटकम्स में योगदान देकर मेडिसिन के प्रैक्टिस को आगे बढ़ाने के लिए समर्पित हैं। कॉम्पिटेंस, फर्म उन टेक्नोलॉजिकल और दूसरी को कॉम्पिटेंसीज की रेंज बताती है जिन्हें वह मास्टर करेगी और लेवरेज करेगी। जापान की नेक ने कंप्यूटिंग, कम्युनिकेशंस और कंपोनेंट्स में अपनी को कॉम्पिटेंसीज बनाई हैं ताकि वह लैपटॉप कंप्यूटर्स, टेलीविजन रिसीवर्स और हैंडहेल्ड टेलीफोन्स का प्रोडक्शन कर सके। मार्केट सेगमेंट, मार्केट या कस्टमर्स का वह प्रकार जिसे कंपनी सर्व करेगी, मार्केट सेगमेंट है। एस्टन मार्टिन केवल हाई परफॉर्मेंस स्पोर्ट्स कार्स बनाती है। जब मुख्य तौर पर बेबी मार्केट को सेवाएं देता है। वर्टिकल, वर्टिकल स्फीयर में चैनल लेवल्स की संख्या होती है, रॉ मटेरियल से फाइनल प्रोडक्ट और डिस्ट्रीब्यूशन तक, जिसमें एक कंपनी हिस्सा लेगी। एक तरफ ऐसी कंपनीज हैं जिनका वर्टिकल स्कोप बहुत बड़ा है। अमेरिकन अपैरल अपने क्लोथिंग अपैरल के लाइन को डाई, डिजाइन, सीना, मार्केट और डिस्ट्रीब्यूट करना डाउनटाउन लॉस एंजलिस के एक ही बिल्डिंग में करती है।
16.
दूसरी तरफ हैं हॉलो कॉरपोरेशंस, जो लगभग सभी गुड्स और सर्विसेज के प्रोडक्शन को सप्लायर्स को आउटसोर्स कर देती हैं। मेट्रो न्यूज़पेपर चार कॉन्टिनेंट्स के 22 देशों में छप्पन एडिशंस में छपती है और इसे हर दिन 17 मिलियन से ज्यादा लोग पढ़ते हैं। इसमें कुछ ही रिपोर्टर्स हैं और इसका अपना कोई प्रिंटिंग प्रेस नहीं है। इसकी जगह यह अपने आर्टिकल्स को अन्य न्यूज सोर्सेज से खरीदता है और सारा प्रिंटिंग और ज्यादातर डिस्ट्रीब्यूशन तीसरे पक्षों को आउटसोर्स करता है।
17.
जियोग्राफिकल रीजन्स, कंट्रीज या कंट्री ग्रुप्स की वह रेंज जिसमें कंपनी काम करेगी, यह उसका जियोग्राफिकल स्फीयर बताती है। कुछ कंपनीज किसी खास शहर या स्टेट में काम करती हैं।
दूसरी कंपनीज मल्टीनेशनल्स हैं, जैसे डॉच पोस्ट डीएचएल और रॉयल डच शेल, जो 100 से ज़्यादा देशों में काम करती हैं। स्ट्रैटेजिक बिजनेस यूनिट्स को बनाना। बड़ी कंपनीज अमूमन काफ़ी अलग अलग Businesses मैनेज करती हैं और हर बिजनेस के लिए एक अलग स्ट्रैटेजी की आवश्यकता होती है। एक समय था जब जनरल इलेक्ट्रिक ने अपने Businesses को उनचास स्ट्रैटेजिक बिजनेस यूनिट्स एसबीयूज में बांटा था। एक एसबीयू की तीन विशेषताएं होती हैं। यह एक सिंगल बिजनेस होता है या रिलेटेड Businesses का एक समूह होता है जिन्हें कंपनी के बाकी हिस्सों से अलग से प्लान किया जा सकता है। इसके अपने कॉम्पिटिटर्स होते हैं। इसका एक मैनेजर होता है जो स्ट्रैटेजिक प्लानिंग और प्रॉफिट परफॉर्मेंस के लिए जिम्मेदार होता है और जो प्रॉफिट को प्रभावित करने वाले ज्यादातर फैक्टर्स को कंट्रोल करता है। कंपनी की स्ट्रैटेजिक बिजनेस यूनिट्स को आइडेंटिफाई करने का उद्देश्य अलग स्ट्रैटेजीज बनाना और सही फंडिंग देना है। सीनियर मैनेजमेंट जानता है कि उसके पोर्टफोलियो में अक्सर ऐसे कई Businesses होते हैं जो येस्टरडेज हैज बीन्स होते हैं और साथ ही टुमोरोज विनर्स भी होते हैं। लिज क्लेबॉर्न ने अपने कुछ नए Businesses पर ज्यादा ध्यान दिया है, जैसे Juicy Couture, Lucky Brand Jeans, मैक्सेक्स और केट स्पेड, जबकि ऐसे Businesses को बेच दिया जिनमें पहले जैसा उत्साह नहीं रह गया था, एलन ट्रेसी, सिग्रिड ओल्सन और लॉन्ड्री। प्रत्येक एसबीयू को रिसोर्सेज देना अठारह। एक बार एसबीयूज डिफाइन हो जाने पर मैनेजमेंट को निर्णय करना होता है कि हर एसबीयू को कॉर्पोरेट रिसोर्सेज कैसे दिए जाए। जीई मैकिन्सी मैट्रिक्स प्रत्येक एसबीयू को कॉम्पिटिटिव एडवांटेज की मात्रा, एक्सटेंट और उसकी इंडस्ट्री की अट्रैक्टिवनेस के आधार पर क्लासिफाई करता है। मैनेजमेंट बिजनेस को ग्रो करने, उससे कैश ड्रॉ करने या हार्वेस्ट करने या उस पर बने रहने, होल्ड का निर्णय कर सकता था। बीसीजी के ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स में इन्वेस्टमेंट के फैसले करने के लिए रिलेटिव मार्केट शेयर और annual rate of market growth को मानक बनाया गया और एसबीयूज को dogs, cash cows, question marks and stars के रूप में क्लासिफाई किया गया। पोर्टफोलियो प्लानिंग मॉडल्स जैसे कि ये बहुत हद तक फेवर से बाहर हो चुके हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सिंप्लीफाइड और सब्जेक्टिव हैं। नए मेथड्स शेयर होल्डर वैल्यू एनालिसिस पर आधारित होते हैं और इस बात पर भी कि कंपनी का मार्केट वैल्यू किसी एसबीयू के साथ ही ज्यादा है या उसके बिना। ये वैल्यू कैलकुलेशंस किसी बिजनेस की पोटेंशियल को ग्रोथ के अपॉर्चुनिटीज के आधार पर बताते हैं, जो मिलते हैं ग्लोबल एक्सपांशन, रिपोजिशनिंग या रीटारगेटिंग और स्ट्रैटेजिक आउटसोर्सिंग से। ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज का मूल्यांकन करना। ग्रोथ के अपॉर्चुनिटीज का मूल्यांकन करने में नए Businesses की प्लानिंग, डाउनसाइजिंग और पुराने Businesses का टर्मिनेट करना शामिल है। अगर फ्यूचर डिजायर्ड सेल्स और प्रोजेक्टेड सेल्स के बीच में गैप है तो कॉर्पोरेट मैनेजमेंट को इसे भरने के लिए नए Businesses को बनाना या खरीदना होगा। फिगर दो दशमलव दो एक hypothetical manufacturer of blank DVD discs के लिए इस स्ट्रैटेजिक प्लानिंग गैप को दर्शाता है, जिसका नाम सिनेव्यू है।
सबसे नीचे वाला कर्व अगले पांच वर्षों में करंट बिजनेस पोर्टफोलियो से आने वाली एक्सपेक्टेड सेल्स को शो करता है। सबसे ऊपर वाला कर्व उसी अवधि में डिजायर्ड सेल्स को बता रहा है। साफ है कि कंपनी अपने करंट Businesses की तुलना में बहुत तेजी से बढ़ना चाहती है। यह इस स्ट्रैटेजिक प्लानिंग गैप को कैसे भरेगी? पहला ऑप्शन है करंट Businesses में ग्रोथ के अपॉर्चुनिटीज को पहचानना, इंटेंसिव अपॉर्चुनिटीज। दूसरा ऑप्शन है ऐसे Businesses बनाने या खरीदने के अपॉर्चुनिटीज को पहचानना जो करंट Businesses से रिलेटेड हैं, इंटीग्रेटिव अपॉर्चुनिटीज। तीसरा ऑप्शन है आकर्षक अनरिलेटेड Businesses को जोड़ने के अपॉर्चुनिटीज को पहचानना, diversification opportunities.
Intensive growth.
Corporate management को सबसे पहले मौजूदा Businesses को बेहतर करने के अपॉर्चुनिटीज को देखना चाहिए। इसके लिए प्रोडक्ट मार्केट एक्सपांशन ग्रिड एक उपयोगी फ्रेमवर्क है जो करंट और नए प्रोडक्ट्स एवं मार्केट्स के आधार पर एक फर्म के स्ट्रैटेजिक ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज के बारे में बताता है। कंपनी पहले सोचती है कि क्या वह करंट प्रोडक्ट्स के साथ ही करंट मार्केट्स में ज्यादा मार्केट शेयर पा सकती है। इसके लिए वह मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल करती है। इसके बाद वह सोचती है कि क्या वह अपने करंट प्रोडक्ट्स के लिए नए मार्केट्स खोज या विकसित कर सकती है और इसमें मार्केट डेवलपमेंट स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल करती है। इसके बाद वह सोचती है कि क्या वह प्रोडक्ट डेवलपमेंट स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल करके अपने करंट मार्केट्स के लिए नए प्रोडक्ट्स बना सकती है। बाद में फर्म एक डाइवर्सिफिकेशन स्ट्रैटेजी में नए मार्केट्स के लिए नए प्रोडक्ट्स बनाने के अपॉर्चुनिटीज को भी देखेगी। सोचिए ESPN ने कैसे कई तरह के ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज का पीछा किया है।
ESPN.
स्पोर्ट्स प्रोग्रामिंग और न्यूज़ पर अपने अनोखे फोकस से ESPN एक छोटे रीजनल ब्रॉडकास्टर से बढ़कर स्पोर्ट्स का सबसे बड़ा नाम बन गया है। 1990 के दशक के शुरू में कंपनी ने एक अच्छे से सोचा हुआ प्लान बनाया, जहां भी स्पोर्ट्स फैन स्पोर्ट्स देखें, पढ़ें और उस पर चर्चा करें, ESPN वहां मौजूद होगा। इसी स्ट्रैटेजी को आगे बढ़ाते हुए इसने अपना ब्रांड एक्सपैंड किया और अब इसमें शामिल हैं 10 केबल चैनल्स, एक वेबसाइट, एक मैगजीन, कुछ रेस्टोरेंट्स, ESPN जोन, 600 से ज्यादा local radio affiliates, original movies और television series, book publishing, sports merchandise catalogue and online store, music and video games और एक मोबाइल सर्विस। ESPN इंटरनेशनल पूरी तरह से या आंशिक रूप से यूनाइटेड स्टेट्स से बाहर सैंतालीस टेलीविजन नेटवर्क्स का ओनर है और इसके पास कई और Businesses हैं जो 200 से भी ज्यादा देशों और टेरिटरीज में खेल प्रेमियों, स्पोर्ट्स फैन तक पहुंचते हैं। अब द वॉल्ट डिज्नी कंपनी के स्वामित्व में ESPN हर साल 9.4 बिलियन का रेवेन्यू देता है, जो कि डिज्नी के कुल केबल नेटवर्क रेवेन्यूज का लगभग तीन चौथाई है। लेकिन शायद इसके ब्रांड की पावर का सबसे बड़ा सबूत एक मेल फोकस ग्रुप के सदस्य का यह कहना है, अगर ESPN एक महिला होती तो मैं उससे शादी कर लेता। तो सिनेव्यू कैसे अपनी सेल्स बढ़ाने के लिए इन तीन मेजर इंटेंसिव ग्रोथ स्ट्रैटेजीज का इस्तेमाल कर सकती है?
यह अपने करंट कस्टमर्स को इससे ज़्यादा खरीदने के लिए प्रोत्साहित करने की कोशिश कर सकती है। इसके लिए यह वीडियो स्टोरेज के साथ ही डेटा स्टोरेज के लिए डीवीडी डिस्क के फायदे बता सकती है। यह कॉम्पिटिटर्स के कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने की कोशिश कर सकती है अगर उसे उनके प्रोडक्ट्स में या Marketing प्रोग्राम्स में कोई बड़ी कमजोरियां नजर आती हो। आखिर में सिनेव्यू नॉन यूजर्स को ब्लैंक डीवीडी डिस्क्स का इस्तेमाल शुरू करने के लिए कॉन्विंस करने की कोशिश कर सकती है। सिनेव्यू मार्केट डेवलपमेंट स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल कैसे कर सकती है? सबसे पहले यह करंट सेल्स एरियाज में पोटेंशियल यूजर ग्रुप्स को पहचान सकती है। अगर यह अभी तक केवल कंज्यूमर मार्केट्स में डीवीडी डिस्क्स बेच रही है तो यह ऑफिस और फैक्ट्री मार्केट्स में जाए। दूसरी बात, यह मास मर्चेंडाइजिंग या ऑनलाइन चैनल्स जोड़कर एडिशनल डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स चाहे। तीसरा, कंपनी अपने देश में या विदेशों में नए लोकेशंस में सेल कर सकती है। मैनेजमेंट को नए प्रोडक्ट की संभावनाओं पर भी विचार करना चाहिए। सिनेव्यू नए फीचर्स डेवलप कर सकती है, जैसे एडिशनल डेटा स्टोरेज कैपेबिलिटीज या ज़्यादा ड्यूरेबिलिटी। यह दो या उससे ज़्यादा क्वालिटी लेवल्स पर डीवीडी डिस्क्स ऑफर कर सकती है या कोई दूसरी टेक्नोलॉजी जैसे फ्लैश ड्राइव्स पर रिसर्च कर सकती है। ये इंटेंसिव ग्रोथ स्ट्रैटेजीज बढ़ने के कई तरीके देती हैं। फिर भी हो सकता है यह ग्रोथ पर्याप्त न हो और मैनेजमेंट को इंटीग्रेटिव ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज भी खोजनी होंगी।
Integrative growth.
कोई बिजनेस अपने इंडस्ट्री के भीतर बैकवर्ड, फॉरवर्ड या हॉरिजॉन्टल इंटीग्रेशन के माध्यम से सेल्स और प्रॉफिट्स बढ़ा सकता है। मर्क ने ओवर द काउंटर फार्मास्यूटिकल्स बेचने के लिए जॉनसन और जॉनसन के साथ उन्नीस सौ नवासी में ही जॉइंट वेंचर्स बनाए और बेसिक रिसर्च बढ़ाने के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे में ड्यूपॉन्ट के साथ जॉइंट वेंचर्स बनाए थे। उन्नीस सौ सत्तानवे में मर्क और रोने पाउलेंक एसे, अब एवेंटिस एसे, ने अपने एनिमल हेल्थ और पोल्ट्री जेनेटिक्स Businesses को मिलाकर मेरिल लिमिटेड बनाया, जो एक fully integrated animal health company थी। सबसे हाल में मर्क ने दो हज़ार नौ में स्चेरिंग प्लाव को खरीदा।
20.
हॉरिजॉन्टल मर्जर्स और अलायंसेस हमेशा कारगर नहीं होते। सियर्स और क्मार्ट के बीच हुए मर्जर से दोनों ही रिटेलर्स की समस्याएं खत्म नहीं हुई।
21 Nextel Communications Incorporated.
ने दो हज़ार पाँच में स्प्रिंट के साथ मर्जर किया, जिसे ब्लूमबर्ग के फाइनेंशियल एनालिस्ट्स ने गत दस वर्षों के सबसे खराब मर्जर्स में से एक बताया है। इसका एक कारण था दोनों के इनकम्पैटिबल नेटवर्क्स। बाईस यूनाइटेड और कॉन्टिनेंटल को अपने मर्जर में हुई चैलेंजेस के बारे में भी सोचे।
23.
यूनाइटेड और कॉन्टिनेंटल एयरलाइन के मर्जर्स बहुत ट्रिकी होते हैं, क्योंकि ये रेगुलेशन से भरे होते हैं और इनसे कई सारी संभावित कॉन्फ्लिक्टिंग कंसिडरेशन सामने आते हैं।
Safety, cost, style, reliability, convenience, speed और कंफर्ट के बारे में। यूनाइटेड का कॉन्टिनेंटल के साथ मर्जर होना स्ट्रैटेजिक और फाइनेंशियल तौर पर समझ में आता था, लेकिन लॉजिस्टिकल प्रॉब्लम्स अनगिनत थीं, क्योंकि दोनों एयरलाइंस अपने Businesses को बहुत अलग अलग तरीकों से चलाती थीं, बोर्डिंग प्रोसीजर्स से लेकर जिस तरह से वे प्लेन्स को गेट तक लाते थे। यहाँ तक कि कॉफ़ी भी एक बहुत बड़ा इश्यू था। यूनाइटेड में स्टारबक्स मिलती थी जबकि कॉन्टिनेंटल एक कंपनी का इस्तेमाल करता था जिसका नाम फ्रेश ब्रू था। काफी रिसर्च के बाद एक समझौता किया गया, एक हल्का फ्रेश ब्लेंड जिसका नाम जनीज रखा गया, लेकिन कस्टमर्स इससे इम्प्रेस्ड नहीं हुए जब तक कि कंपनी ने पता नहीं लगाया कि दोनों एयरलाइंस के अलग अलग ब्रू बास्केट्स थे और यूनाइटेड का दरअसल पानी लीक कर रहा था जिससे कॉफी डाइल्यूट हो रही थी। इस समस्या के समाधान के लिए नए पिलो पैक्स का ऑर्डर दिया गया। दूसरी तरफ मीडिया कंपनीज ने लंबे समय तक इंटीग्रेटिव ग्रोथ के फायदे प्राप्त किए हैं। सोचिए कैसे एनबीसी यूनिवर्सल ने अपनी एक प्रॉपर्टी का लाभ उठाया। 2006 में यूनिवर्सल पिक्चर्स के जरिए क्यूरियस जॉर्ज मूवी की रिलीज के बाद क्यूरियस जॉर्ज नाम का टीवी शो पीबीएस किड्स पर रिलीज किया गया, जो Universal Studios Family Productions, Imagine Entertainment और डब्ल्यूजीबीएच बोस्टन का एक जॉइंट प्रोडक्शन था। यूनिवर्सल स्टूडियोज हॉलीवुड में अभी Adventures of Curious George ride है, जहां बच्चे 500 गैलन वाटर डंप की सनसनी का मजा ले सकते हैं और हजारों उड़ते हुए फोम बॉल्स को खोल सकते हैं। सिनेव्यू कैसे इंटीग्रेटिव ग्रोथ पा सकती है? कंपनी अपने एक या उससे ज्यादा सप्लायर्स को एक्वायर कर सकती है, जैसे प्लास्टिक मटेरियल बनाने वालों को, ताकि इसका कंट्रोल ज्यादा हो या बैकवर्ड इंटीग्रेशन के जरिए इसे ज्यादा प्रॉफिट हो। यह कुछ होलसेलर्स या रिटेलर्स को एक्वायर कर सकती है, खास तौर पर अगर वे बहुत प्रॉफिटेबल हैं, फॉरवर्ड इंटीग्रेशन में। आखिर में सिनेव्यू एक या उससे ज्यादा कॉम्पिटिटर्स को एक्वायर कर सकती है, बशर्ते सरकार इस हॉरिजॉन्टल इंटीग्रेशन को रोक न दे। हालांकि हो सकता है ये नए सोर्सेज भी डिजायर्ड सेल्स वॉल्यूम को पूरा न कर सकें। उस स्थिति में कंपनी को डाइवर्सिफिकेशन के बारे में सोचना चाहिए।
Diversification growth.
डाइवर्सिफिकेशन ग्रोथ तब समझ में आती है जब प्रेजेंट Businesses के बाहर अच्छे अपॉर्चुनिटीज हों, इंडस्ट्री बहुत अट्रैक्टिव हो और कंपनी के पास सक्सेस होने के लिए सही बिजनेस स्ट्रेंथ्स का मिश्रण हो। एक एनिमेटेड फिल्म प्रोड्यूसर के रूप में शुरू होकर दी वॉल्ट डिज्नी कंपनी आगे बढ़ी और कैरेक्टर्स के लाइसेंसिंग के बिजनेस में आई मर्चेंसीड गुड्स के लिए हाइपेरियन इम्प्रिंट के साथ जनरल इंटरेस्ट की फिक्शन बुक्स पब्लिश करने लगी। ब्रॉडकास्ट इंडस्ट्री में अपनी डिज्नी चैनल के साथ घुसी, इसके साथ ही एबीसी और ईएसपीएन के साथ भी थीम पार्क्स और वेकेशन और रिसोर्ट प्रॉपर्टीज डेवलप की और क्रूज और कमर्शियल थिएटर एक्सपीरियंसेस देने लगी। सिनेव्यू के लिए कई प्रकार के डाइवर्सिफिकेशन संभव हैं।
सबसे पहले कंपनी एक कंसेंट्रिक स्ट्रैटेजी चुन सकती है और ऐसे नए प्रोडक्ट्स खोज सकती है जिनके टेक्नोलॉजिकल या Marketing सिनर्जीज हों मौजूदा प्रोडक्ट लाइंस के साथ, हालांकि ये एक अलग ग्रुप के कस्टमर्स को पसंद आएंगे। यह एक कॉम्पैक्ट डिस्क मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशन शुरू कर सकती है क्योंकि यह जानती है कि डीवीडी डिस्क्स कैसे बनाई जाती हैं, या एक फ्लैश ड्राइव मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशन शुरू कर सकती है क्योंकि यह डिजिटल स्टोरेज के बारे में जानती है। दूसरा, यह हॉरिजॉन्टल स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल करके प्लास्टिक डीवीडी केसेस बना सकती है, हालांकि इसके लिए अलग मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस चाहिए होती है। आखिर में कंपनी ऐसे नए Businesses खोज सकती है जिनके टेक्नोलॉजीज, प्रोडक्ट्स या मार्केट्स के साथ इसका कोई संबंध न हो और एक कॉन्ग्लोमरेट स्ट्रैटेजी अपना सकती है जिसमें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर या पर्सनल ऑर्गेनाइजर्स बनाने के बारे में सोचना होगा।
Downsizing and divesting older businesses.
कंपनियों को ध्यान से पुराने और कमजोर Businesses को प्रून, हार्वेस्ट या डाइवेस्ट करना चाहिए ताकि दूसरे कार्यों के लिए जरूरी रिसोर्सेज मिल सकें और कॉस्ट्स कम हों। अपने ट्रैवल और क्रेडिट कार्ड ऑपरेशंस पर ध्यान देने के लिए अमेरिकन एक्सप्रेस ने अमेरिकन एक्सप्रेस फाइनेंशियल एडवाइजर्स को अलग कर दिया था, जो insurance, mutual funds, investment advice और ब्रोकरेज और एसेट मैनेजमेंट सर्विसेज देती थी। इसका नाम बदलकर अमेरिप्राइज फाइनेंशियल कर दिया गया। अमेरिकन इंटरनेशनल ग्रुप एआईजी ने अपनी दो सबयूनिट्स को बेचने की सहमति दे दी थी, अमेरिकन जनरल इंडेमनिटी को,
American General Property Insurance Company.
जिन्हें व्हाइट माउंटेन्स इंश्योरेंस ग्रुप ने खरीदा है। यह सब एक लॉन्ग टर्म ग्रोथ स्ट्रैटेजी का हिस्सा है जिसमें रिडंडेंट एसेट्स को हटाया जाएगा ताकि कोर ऑपरेशंस पर ध्यान दिया जा सके। ऑर्गेनाइजेशन और organisational culture. Strategic planning organisation के कॉन्टेक्स्ट में होती है। एक कंपनी का ऑर्गेनाइजेशन उसके स्ट्रक्चर्स, पॉलिसीज और कॉर्पोरेट कल्चर से मिलकर बनता है। इसमें से किसी भी चीज में तेजी से बदलते बिजनेस एनवायरनमेंट में समस्या आ सकती है, जहां मैनेजर स्ट्रक्चर्स और पॉलिसीज को बदल सकते हैं। हालांकि यह मुश्किल है, कंपनी के कल्चर को बदलना बहुत ही मुश्किल है। फिर भी अक्सर नए स्ट्रैटेजी को सफलतापूर्वक इंप्लीमेंट करने के लिए कल्चर को बदलना या अनुकूलित करना बहुत जरूरी है। कॉर्पोरेट कल्चर आखिर होता क्या है? कुछ इसे ऐसे डिफाइन करते हैं: शेयर्ड एक्सपीरियंसेस, स्टोरीज, बिलीफ्स और नॉर्म्स जो एक ऑर्गेनाइजेशन का स्वरूप बनाते हैं। किसी भी कंपनी में जाइए और पहली चीज जो आपको नजर आती है वह है कॉर्पोरेट कल्चर। लोग कपड़े कैसे पहनते हैं, कैसे एक दूसरे से बात करते हैं और कस्टमर्स को कैसे ग्रीट करते हैं। एक कस्टमर सेंट्रिक कल्चर किसी ऑर्गेनाइजेशन के हर पहलू को प्रभावित कर सकता है। एंटरप्राइज रेंटेकार के latest the Enterprise way ad campaign में उसके अपने एम्प्लॉइज हैं।
अपने making it right training programme के जरिए एंटरप्राइज सभी एम्प्लॉयीज को खुद अपने निर्णय करने का अधिकार देता है। इस कैंपेन का एक एड, जिसका थीम है फिक्स एनी प्रॉब्लम, यह बताता है कि कैसे किसी भी लोकल एंटरप्राइज आउटलेट के पास कस्टमर सेटिस्फैक्शन को बढ़ाने के लिए खुद काम करने का अख्तियार है।
26. Marketing innovation.
Marketing में इनोवेशन बहुत महत्वपूर्ण है। स्ट्रैटेजी बनाने के लिए इमेजिनेटिव आइडियाज कंपनी में कई जगहों पर मौजूद होते हैं। सीनियर मैनेजमेंट को ऐसे फ्रेश आइडियाज को पहचानना चाहिए और उन्हें एंकरेज करना चाहिए जो तीन ग्रुप से आए हों जिन्हें आमतौर पर कम जिम्मेदारियां दी जाती हैं। एम्प्लॉयीज जिनका पर्सपेक्टिव युवाओं जैसा है या जो डाइवर्स हैं, एम्प्लॉयीज जो कंपनी हेडक्वार्टर से दूर रहते हैं और एम्प्लॉयीज जो इस इंडस्ट्री में अभी अभी आए हैं। हर ग्रुप कंपनी के परंपरागत तरीकों को चुनौती दे सकता है और नए आइडियाज को जन्म दे सकता है। British based Reckitt Benckiser household cleaning products की उबाऊ इंडस्ट्री में इनोवेटिव रहा है, क्योंकि इसकी सेल्स का 35 परसेंट उन प्रोडक्ट्स से आता है जो तीन साल से कम पुराने हैं। सत्ताईस इसके मल्टीनेशनल स्टाफ को कंज्यूमर हैबिट्स की गहराई से जांच करने के लिए एंकरेज किया जाता है और बेहतरीन परफॉर्मेंस के लिए अच्छे रिवॉर्ड दिए जाते हैं। स्लोवेनिया बेस्ड, जो prescription pharmaceuticals, non prescription products और एनिमल हेल्थ प्रोडक्ट्स बनाती है, का लक्ष्य है कि इसकी टोटल सेल्स का 40 परसेंट से ज्यादा नए प्रोडक्ट्स से आए। 28 marketing insight creating innovative marketing में बताया गया है कि किस तरह से कुछ प्रमुख कंपनीज इनोवेशन को देखती हैं। फर्म्स अपना भविष्य का दृष्टिकोण चुनकर स्ट्रैटेजी बनाती हैं। रॉयल डच शेल ग्रुप ने सिनारियो एनालिसिस की शुरुआत की थी, जिसमें मार्केट को चलाने वाली ताकतों और अलग अलग अनिश्चितताओं के बारे में धारणाओं का इस्तेमाल करके फर्म के संभावित भविष्य के प्लॉजिबल रिप्रेजेंटेशंस डेवलप किए जाते हैं। मैनेजर्स हर सिनारियो को ध्यान में रखते हुए इस सवाल के बारे में सोचते हैं, अगर ये हो गया तो हम क्या करेंगे? और किसी एक सिनारियो को सबसे ज्यादा संभावित मानकर उसके ऐसे साइन पोस्ट देखते हैं जो इसे कंफर्म या डिस्कॉन्फर्म कर सकें। उनतीस सोचिए, मूवी इंडस्ट्री को किन स्ट्रैटेजिक चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। इनोवेटिव Marketing बनाना। जब आईबीएम ने टॉप सीईओएस और गवर्नमेंट लीडर्स से उनकी प्रायोरिटीज के बारे में सर्वे किया तो उनके जवाबों में बिजनेस मॉडल इनोवेशन और काम करने के अनोखे तरीकों की बातें सबसे ज्यादा थीं। आईबीएम के खुद के बिजनेस मॉडल इनोवेशन के प्रयास से उसका बहुत से लोगों के साथ कोलैबोरेशन बढ़ा। यह कोलैबोरेशन आईबीएम के अंदर हुआ और साथ ही बाहर भी कंपनीज, गवर्नमेंट्स और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के साथ। तब के सीईओ सैमुअल ने बताया कि कैसे सेल प्रोसेसर, जो कंपनी के पावर आर्किटेक्चर पर आधारित है, को बनाने के लिए सोनी और निंटेंडो, साथ ही कॉम्पिटिटर्स और माइक्रोसॉफ्ट के साथ कोलैबोरेशन किए बिना ऐसा नहीं हो पाता।
प्रॉक्टर अ गैम्बल पीजी ने एक गोल बनाया है कि 50 परसेंट नए प्रोडक्ट्स इसके लैब्स के बाहर से आएंगे, इन्वेंटर्स, साइंटिस्ट्स और सप्लायर्स से, जिनके न्यू प्रोडक्ट आइडियाज को इन हाउस डेवलप किया जा सकता है। सेल्सफोर्स डॉट कॉम के सीईओ और को फाउंडर मार्क बेनियोफ का मानना है कि इनोवेशन की कुंजी है अडैप्ट करने की क्षमता में। इस कंपनी ने कई साल डिसरप्टिव आइडियाज के अंदर से आने का इंतजार किया, लेकिन इसने दो फर्म्स को एक डॉलर बिलियन में खरीदा क्योंकि यह इंतजार करने का जोखिम नहीं उठा सकती थी और कुल मिलाकर अब तक 24 फर्म्स को खरीद चुकी है। जैसा कि बेनियोफ कहते हैं, इनोवेशन एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया, कंटिन्यूअम है। आपको इस बारे में सोचना होगा कि दुनिया कैसे विकसित हो रही है और बदल रही है। क्या आप इस प्रक्रिया का हिस्सा हैं? बिजनेस जिम कॉलिंस के रिसर्च में सिस्टमैटिक, ब्रॉड बेस्ड इनोवेशन की अहमियत बताई गई है। हमेशा एक बड़ी ब्रेक थ्रू, एक बड़े आइडिया की तलाश करते रहना उस सिद्धांत के विपरीत है जो हमें मिला है। एक सच में महान कंपनी बनाने के लिए बहुत से निर्णय करने पड़ते हैं, लगातार काम करते रहना पड़ता है, दिन ब दिन, महीने दर महीने। यह एक क्यूमुलेटिव मोमेंटम होता है और कोई भी अकेला निर्णय एक महान कंपनी को डिफाइन नहीं करता है। कॉलिंस उन कंपनीज के उदाहरण देते हैं जो एक बड़े आइडिया को लंबे समय में शानदार तरीके से एग्जीक्यूट करके कामयाब हुई हैं, जैसे थीम पार्क्स में वॉल्ट डिज्नी या रिटेलिंग में वॉलमार्ट का। ब्रेकथ्रू आइडियाज खोजने के लिए कुछ कंपनीज Marketing प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए बड़े ग्रुप को काम पर लगाती हैं। सैमसंग के वैल्यू इनोवेशन प्रोग्राम वीआईपी में इंजीनियर्स, डिजाइनर्स और प्लानर्स की प्रोडक्ट डेवलपमेंट टीम्स होती हैं और उन्हें एक टाइम टेबल और एंड डेट दिया जाता है। यह काम होता है कंपनी के सेंटर में जो सेउल, कोरिया से थोड़ा दक्षिण में है। वहां पचास स्पेशलिस्ट्स टीम की एक्टिविटीज को दिशा देने में मदद करते हैं। टफ ट्रेड ऑफ्स करने में मदद के लिए टीम के मेंबर्स ड्रॉ वैल्यू कर्व्स करते हैं जो साउंड या पिक्चर क्वालिटी जैसे एट्रीब्यूट्स को एक से पांच के स्केल पर रैंक करते हैं। एक नई कार विकसित करने के लिए बीएमडब्ल्यू अपने रिसर्च एंड इनोवेशन सेंटर या प्रोजेक्ट हाउस में स्पेशलिस्ट्स को बुलाता है, जिनमें शामिल हैं engineering, design, production, marketing, purchasing और फाइनेंस के लोग।
कंपनीज जैसे फेसबुक और Google creative problem solving process को how might we?
इस प्रश्न से शुरू करते हैं। आइडियो के सीईओ टिम ब्राउन कहते हैं कि आइडियो हर डिजाइन चैलेंज में पूछता है, how might we. Brown कहते हैं, हाउ वाला हिस्सा मानता है कि सॉल्यूशंस मौजूद हैं, यह क्रिएटिव कॉन्फिडेंस देता है। माइट वाला हिस्सा कहता है कि हम ऐसे आइडियाज रख सकते हैं जो शायद काम करें या शायद न करें, दोनों ही स्थितियां ठीक हैं।
और वी वाला हिस्सा कहता है कि हम इसे सब मिलकर करेंगे और एक दूसरे के आइडियाज के ऊपर अपना कुछ और जोड़ेंगे।
Movie industry.
नेटफ्लिक्स और इंटरनेट ने डीवीडी की सेल्स में गिरावट शुरू कर दी, जो 2007 में हुई थी और अब तक रुकी नहीं है। रेडबॉक्स कायोस्क्स के आने से, जो एक डॉलर में मूवीज को रेंट करते थे, मूवी बिजनेस और डीवीडी सेल्स के लिए एक और खतरा पैदा हो गया। फिल्म स्टूडियोज को साफ तौर पर उस दिन के लिए तैयारी करने की जरूरत है जब फिल्म्स मुख्य रूप से फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन से नहीं बल्कि सैटेलाइट और केबल कंपनीज की वीडियो ऑन डिमांड सर्विसेज के जरिए बेची जाएंगी। हालांकि स्टूडियोज एक टिपिकल चार डॉलर निन्यानवे सेंट केबल व्यूइंग पर सत्तर परसेंट कमाते हैं, जबकि एक डीवीडी की बिक्री पर तीस परसेंट, फिर भी डीवीडीज की बिक्री से एक फिल्म के प्रॉफिट्स का सत्तर परसेंट आता है। डीवीडी के बिजनेस को खत्म किए बिना इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ाने के लिए स्टूडियोज नए तरीकों से एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। कुछ कंपनीज जैसे वार्नर ब्रोज डीवीडी को रिलीज कर रही हैं और साथ ही फिल्म के ऑनलाइन और केबल वर्जन्स भी। डिज्नी अपनी पेरेंट फ्रेंडली फिल्म्स का क्रॉस प्रमोशन अपने थीम पार्क्स, टीवी चैनल्स और अपने स्टोर्स में करती है। वार्नर ने वीडियो गेम बिजनेस में कदम रखा है, जैसे डार्क नाइट बैटमैन में, ताकि वह अपने मूवी कैरेक्टर्स से एडिशनल रेवेन्यू बना सके। वार्नर इंटरैक्टिव आमतौर पर गेम्स बनाने में 30 मिलियन डॉलर से 40 मिलियन डॉलर खर्च करती है और 2011 में उसकी सेल्स लगभग एक बिलियन डॉलर थी। फिल्म स्टूडियोज हर संभावित सिनारियो के बारे में सोच रही हैं क्योंकि वे अपने बिजनेस मॉडल को फिर से सोच रहे हैं, ऐसी दुनिया में जहां डीवीडी का राज खत्म हो चुका है।
Business unit strategic planning.
Business unit strategic planning process में वह स्टेप्स होते हैं जो फिगर दो दशमलव चार में दिखाए गए हैं। आने वाले हिस्सों में हम हर स्टेप पर गौर करेंगे।
Business mission.
प्रत्येक बिजनेस यूनिट को ब्रॉडर कंपनी मिशन के अंदर ही अपना स्पेसिफिक मिशन बनाने की जरूरत है। इस तरह एक television studio lighting equipment company अपना मिशन इस तरह बता सकती है, मेजर टेलीविजन स्टूडियोज को टारगेट करना और सबसे आधुनिक और रिलायबल स्टूडियो लाइटिंग अरेंजमेंट्स देने वाले लाइटिंग टेक्नोलॉजीज के लिए उनका वेंडर ऑफ चॉइस बनना। इस मिशन में ध्यान दें कि छोटे टेलीविजन स्टूडियो से बिजनेस पाने की बात नहीं है, नहीं लोएस्ट प्राइस देने की या नॉन लाइटिंग प्रोडक्ट्स के बारे में कुछ भी नहीं है।
SWOT analysis.
कंपनी की स्ट्रेंथ्स, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स के पूरे मूल्यांकन को स्वॉट एनालिसिस कहा जाता है। यह एक्सटर्नल और इंटरनल Marketing एनवायरनमेंट को देखने का एक तरीका है।
External environment, opportunity and threat analysis.
Business unit को की मैक्रो एनवायरनमेंट फोर्सेस और इंपॉर्टेंट माइक्रो एनवायरनमेंट फैक्टर्स को देखना चाहिए जो उसकी प्रॉफिट्स कमाने की काबिलियत को प्रभावित करते हैं।
इसके लिए उसे एक Marketing इंटेलिजेंस सिस्टम बनाना चाहिए जो ट्रेंड्स और महत्वपूर्ण डेवलपमेंट्स को ट्रैक करे और किसी भी संबंधित अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स को भी। अच्छी Marketing इन अपॉर्चुनिटीज को खोजने, विकसित करने और इनसे प्रॉफिट पाने की कला है। इकतीस Marketing अपॉर्चुनिटी बायर नीड का एक ऐसा एरिया है जहां कंपनी की उस नीड को प्रॉफिटेबली पूरा कर पाने की बहुत ज्यादा संभावना होती है। मार्केट अपॉर्चुनिटीज के तीन मुख्य सोर्स होते हैं। बत्तीस पहला है ऐसी चीज को ऑफर करना जिसकी सप्लाई कम हो। इसके लिए ज्यादा Marketing टैलेंट की जरूरत नहीं है, क्योंकि नीड काफी स्पष्ट, ऑब्वियस है। दूसरा है किसी मौजूदा प्रोडक्ट या सर्विस को नए या बेहतर तरीके से सप्लाई करना।
कैसे?
प्रॉब्लम डिटेक्शन मेथड में कस्टमर्स से उनके सजेशंस मांगे जाते हैं। आइडियल मेथड में उनसे प्रोडक्ट या सर्विस के आइडियल वर्जन की कल्पना करने के लिए कहा जाता है और कंजम्पशन चेन मेथड में उन्हें प्रोडक्ट को प्राप्त करने, इस्तेमाल करने और डिस्पोज करने के स्टेप्स बताने के लिए कहा जाता है। इस आखिरी तरीके से अक्सर एक बिल्कुल ही नए प्रोडक्ट या सर्विस को बनाने का आइडिया आ सकता है, जो मार्केट अपॉर्चुनिटीज का तीसरा मुख्य सोर्स है। मार्केटर्स को अपॉर्चुनिटीज को पहचानने में अच्छा होना जरूरी है। नीचे दी गई बातों पर ध्यान दें। कोई कंपनी कन्वर्जिंग इंडस्ट्री ट्रेंड से लाभ पा सकती है और हाइब्रिड प्रोडक्ट्स या सर्विसेज इंट्रोड्यूस कर सकती है जो मार्केट में नए हों। सेल फोन निर्माताओं ने ऐसे फोन्स रिलीज किए हैं जिनमें डिजिटल फोटो और वीडियो कैपेबिलिटीज होती हैं, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम्स, जीपीएस वगैरह। कोई कंपनी खरीदने की प्रक्रिया को ज्यादा सुविधाजनक या एफिशिएंट बना सकती है। मोबिल ने स्पीड पास इंट्रोड्यूस किया जो RFID, radio frequency identification, payment systems में से एक है जिसे व्यापक तौर पर इस्तेमाल किया जाता है ताकि कस्टमर्स गैस के लिए पंप पर ही जल्दी और आसानी से पैसे दे सकें। कोई कंपनी इंफॉर्मेशन और एडवाइस की जरूरत को पूरा कर सकती है। एंजीज लिस्ट व्यक्तियों को ऐसे लोकल होम इंप्रूवमेंट और दूसरी सर्विसेज से जोड़ता है जिनके रिव्यूज दूसरे लोगों ने किए हैं। कोई कंपनी प्रोडक्ट या सर्विस को कस्टमाइज कर सकती है। टिम्बरलैंड कस्टमर्स को अपने बूट्स के अलग अलग हिस्सों के कलर्स चुनने देता है, इनिशियल्स या नंबर्स जोड़ने देता और अलग स्टिचिंग और एम्ब्रॉयडरी चुनने देता है। कोई कंपनी कोई नई कैपेबिलिटी इंट्रोड्यूस कर सकती है। कंज्यूमर्स आईमूवीज को आईमैक के साथ बना और एडिट कर सकते हैं और इन्हें एप्पल वेब सर्वर पर या यूट्यूब जैसी वेबसाइट पर अपलोड करके पूरी दुनिया के दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। शायद कोई कंपनी प्रोडक्ट या सर्विस को ज़्यादा तेजी से डिलीवर कर सके। फेडेक्स ने मेल और पैकेजेस को यूएस पोस्टल सर्विस से बहुत तेजी से डिलीवर करने का तरीका खोज निकाला था। शायद कोई कंपनी प्रोडक्ट को काफी कम दाम में ऑफर कर सके। फार्मास्यूटिकल फर्म्स ने ब्रांड नेम ड्रग्स के जेनेरिक वर्जन्स बनाए हैं और मेल ऑर्डर ड्रग कंपनीज अक्सर कम कीमत पर बेचती हैं। अपॉर्चुनिटीज का मूल्यांकन करने के लिए कंपनीज मार्केट अपॉर्चुनिटी एनालिसिस मोआ का इस्तेमाल करके ऐसे सवाल पूछ सकती हैं। क्या हम किसी डिफाइंड टारगेट मार्केट को बेनिफिट्स को कन्विंसिंगली बता सकते हैं?
क्या हम टारगेट मार्केट का पता लगा सकते हैं और कॉस्ट इफेक्टिव मीडिया और ट्रेड चैनल्स के जरिए उन तक पहुंच सकते हैं? क्या हमारी कंपनी के पास वे क्रिटिकल कैपेबिलिटीज और रिसोर्सेज हैं जिनकी ज़रूरत कस्टमर बेनिफिट्स को देने में होगी, या क्या हम उस तक पहुंच सकते हैं? क्या हम बेनिफिट्स को एक्चुअल या पोटेंशियल कॉम्पिटिटर से बेहतर तरीके से दे सकते हैं? क्या फाइनेंशियल रेट ऑफ रिटर्न हमारे इन्वेस्टमेंट के लिए ज़रूरी थ्रेशोल्ड के बराबर होगा या उससे ज़्यादा? फिगर दो डॉट पाँच अ के अपॉर्चुनिटी मैट्रिक्स में टीवी लाइटिंग इक्विपमेंट कंपनी के लिए best marketing opportunities upper left cell एक में दिखती हैं। लोअर राइट सेल चार में अपॉर्चुनिटीज बहुत मामूली हैं जिन पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। अपर राइट सेल दो और लोअर लेफ्ट सेल तीन की अपॉर्चुनिटीज पर नजर रखने लायक हैं, कहीं इनकी अट्रैक्टिवनेस और पोटेंशियल बेहतर हो जाए।
Environmental threats.
एनवायरमेंटल थ्रेट एक चैलेंज होता है जो अनफेवरेबल ट्रेंड या डेवलपमेंट से पैदा होता है और डिफेंसिव मार्केटिंग एक्शन न लेने पर सेल्स या प्रॉफिट को कम कर सकता है। फिगर दो डॉट पाँच बी में टीवी लाइटिंग इक्विपमेंट कंपनी के लिए थ्रेट मैट्रिक्स को दर्शाया गया है। अपर लेफ्ट सेल में जो थ्रेट्स हैं वे मेजर हैं क्योंकि इनके होने की बहुत ज्यादा संभावना है और ये कंपनी को बहुत नुकसान पहुंचा सकते हैं। इनसे निपटने के लिए कंपनी को कंटिजेंसी प्लान्स की जरूरत है। लोअर राइट सेल में जो थ्रेट्स हैं वे माइनर हैं और इन्हें अनदेखा किया जा सकता है। फर्म को ध्यान से उन थ्रेट्स पर नजर रखनी चाहिए जो अपर राइट और लोअर लेफ्ट सेल्स में हैं, कहीं वे बढ़ न जाए या गंभीर न हो जाए।
Internal environment, strengths and weaknesses, analysis.
Attractive opportunities को ढूंढना एक बात है और उनका फायदा उठा पाना बिल्कुल अलग बात है। हर बिजनेस को अपनी इंटरनल स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस का मूल्यांकन करना चाहिए। लोन ब्राइट पर गौर करें।
33. Loan Bright.
एक online mortgage company Loan Bright की वेबसाइट पर पोटेंशियल होम बायर्स लेंडर्स की और अवेलेबल टर्म्स की एक पर्सनलाइज्ड लिस्ट पा सकते हैं। पहले लोन ब्राइट ने यह पैसा कमाया कि उसने होम बायर डेटा को बड़े मॉर्गेज लेंडर्स को बेचा, जिनमें शामिल हैं Wells Fargo home mortgage, Bank of America mortgage और चेस होम मॉर्गेज। इन फर्म्स ने डेटा को लीड्स में बदल दिया अपनी सेल्स टीम्स के लिए, लेकिन चिंताजनक इंटरनल इश्यूज पैदा हो गए। एक बात तो लोन ब्राइट को अपने सभी बड़े क्लाइंट्स को खुश रखना था और फिर भी हर क्लाइंट को संतुष्ट करना मुश्किल होता जा रहा था। इससे समय और रिसोर्सेज खर्च हो रहे थे। कंपनी के टॉप मैनेजर्स इकट्ठा हुए और मार्केट का और लोन ब्राइट की स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस का एनालिसिस किया। उन्होंने निर्णय किया कि कुछ चुनिंदा क्लाइंट्स को सेवाएं देने की जगह वे और भी अधिक इंडिविजुअल लोन ऑफिसर्स को सेवाएं देंगे जो कंपनी के गूगल एड्स के जवाब में आते थे और केवल कुछ लीड्स खरीदना चाहते थे। इस चेंज के लिए लोन ब्राइट के सेल्स पीपल जिस तरह से नया बिजनेस लाते थे उसे बदलने की जरूरत पड़ी। इसके तहत पुराने बारह पेज कॉन्ट्रैक्ट की जगह एक पन्ने का कॉन्ट्रैक्ट रखा गया और एक अलग कस्टमर सर्विस डिपार्टमेंट बनाया गया। डेल के कई वर्षों की कामयाबी के पीछे कॉर्पोरेट स्ट्रैटेजी के डेवलपमेंट में स्वॉट के जैसा एनालिसिस था, जिसका बड़ा योगदान था।
डेल की स्ट्रेंथ यह थी कि वह अपने हार्डवेयर कॉम्पिटिटर्स आईबीएम और कॉम्पैक से ज़्यादा इफेक्टिवली और एफिशिएंटली डायरेक्टली कस्टमर्स को बेच रहा था। हालांकि डेल की वीकनेस यह थी कि इसका ब्रांड उतना मजबूत नहीं था और चैनल इंफ्रास्ट्रक्चर तथा सॉलिड डीलर रिलेशनशिप्स का अभाव था। डेल का अपॉर्चुनिटी यह था कि कंज्यूमर मार्केट ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड हो रहा था और कस्टमर्स अधिकाधिक जानते थे कि वे वास्तव में क्या चाहते हैं। डेल का थ्रेट यह था कि वह मजबूत कॉम्पिटिटर्स और डिमांडिंग चैनल पार्टनर्स के होते हुए बड़ा कस्टमर बेस तैयार करने में असफल हो सकता था। हालांकि कंज्यूमर्स खरीद में सुविधा और फ्लेक्सिबिलिटी चाहते थे, ऐसे में इंटरनेट ने पावरफुल डायरेक्ट Marketing और सेलिंग ऑप्शन दिया। डेल के बिजनेस स्ट्रैटेजी में direct sales, internet marketing, mass customization और जस्ट इन टाइम मैन्युफैक्चरिंग को मिलाया गया ताकि वह मार्केट अपॉर्चुनिटी का फायदा उठा सके। Businesses अपनी खुद की स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस का मूल्यांकन करने के लिए ऐसा फॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं जैसा marketing memo checklist for evaluating strengths weaknesses analysis में दिखाया गया है। साफ है कि बिजनेस को जरूरत नहीं है कि वो अपनी सभी वीकनेसेस को सुधारे, नहीं उसे अपनी सभी स्ट्रेंथ्स पर घमंड करना चाहिए। बड़ा सवाल यह है कि क्या कंपनी को केवल उन अपॉर्चुनिटीज तक सीमित रहना चाहिए जिनके लिए उसके पास जरूरी स्ट्रेंथ्स हैं, या कंपनी उन पर भी विचार करे जिनके लिए उसे नई स्ट्रेंथ्स खोजने या विकसित करने की जरूरत पड़ेगी।
Goal formulation.
एक बार जब कंपनी ने स्वॉट एनालिसिस कर लिया है तो वह गोल फॉर्मुलेशन की तरफ बढ़ सकती है। प्लानिंग पीरियड के लिए स्पेसिफिक गोल्स बनाए जा सकते हैं। गोल्स ऐसे ऑब्जेक्टिव्स होते हैं जो मैग्नीट्यूड और टाइम के मामले में स्पेसिफिक होते हैं। ज्यादातर बिजनेस यूनिट्स कई ऑब्जेक्टिव्स को साथ लेकर चलती हैं, जिनमें शामिल हैं profitability, sales growth, market share improvement, risk containment, innovation और रेप्यूटेशन। बिजनेस यूनिट ये ऑब्जेक्टिव्स बनाती है और फिर मैनेजर्स बाय ऑब्जेक्टिव्स एमबीओ के तहत काम करती है। एमबीओ सिस्टम के काम करने के लिए यूनिट के ऑब्जेक्टिव्स को ये चार क्राइटेरिया पूरी करने चाहिए। उन्हें हायरार्किकली होना चाहिए, सबसे जरूरी से कम जरूरी की ओर। इस पीरियड में बिजनेस यूनिट का मुख्य ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जाए। मैनेजर्स प्रॉफिट को बढ़ा सकते हैं रेवेन्यू बढ़ाकर और एक्सपेंसेस को कम करके। वे रेवेन्यू को बढ़ा सकते हैं मार्केट शेयर और प्राइसेस बढ़ाकर। ऑब्जेक्टिव्स क्वांटिटेटिव होने चाहिए जहां तक संभव हो।
Objective to increase the return on investment, ROI, को गोल में बदलकर कहना बेहतर है। To increase ROI to 15% within two years.
Goals realistic होने चाहिए। गोल्स को बिजनेस यूनिट के अपॉर्चुनिटीज और स्ट्रेंथ्स के एनालिसिस से निकलना चाहिए, किसी मंशा या इच्छापूर्ति से नहीं। ऑब्जेक्टिव्स कंसिस्टेंट भी होने चाहिए। सेल्स और प्रॉफिट्स को एक ही समय पर मैक्सिमाइज करना संभव नहीं है।
दूसरे इंपॉर्टेंट ट्रेड ऑफ्स में शामिल हैं short term profit versus long term growth, existing markets की डीप पेनिट्रेशन वर्सेस नए मार्केट्स बनाना, profit goals versus non profit goals और high growth versus low risk. हर चॉइस एक अलग Marketing स्ट्रैटेजी की मांग करता है।
34.
कई लोग मानते हैं कि स्ट्रॉन्ग मार्केट शेयर ग्रोथ के गोल को अपनाने का अर्थ शायद शॉर्ट टर्म प्रॉफिट्स को छोड़ना हो। वोल्क्सवैगन के एनुअल रेवेन्यू के मुकाबले पंद्रह गुना है, लेकिन के प्रॉफिट मार्जिन्स वोल्क्सवैगन के मुकाबले सात गुना है। दूसरी सक्सेसफुल कंपनीज जैसे गूगल, माइक्रोसॉफ्ट और सैमसंग ने प्रॉफिटेबिलिटी और ग्रोथ को मैक्सिमाइज किया है।
Strategic formulation.
गोल्स बताते हैं कि एक बिजनेस यूनिट क्या अचीव करना चाहती है। स्ट्रैटेजी वहां तक पहुंचने के लिए एक गेम प्लान है। हर बिजनेस को अपने गोल्स को हासिल करने के लिए एक स्ट्रैटेजी बनानी होगी जिसमें Marketing स्ट्रैटेजी सम्मिलित है और साथ में कंपैटिबल टेक्नोलॉजी स्ट्रैटेजी और सोर्सिंग स्ट्रैटेजी भी। पोर्टर के जेनेरिक स्ट्रैटेजीज। माइकल पोर्टर ने तीन जेनेरिक स्ट्रैटेजीज सुझाए हैं जो स्ट्रैटेजिक थिंकिंग के लिए एक अच्छी जगह देते हैं जहां से शुरू किया जा सकता है: ओवरऑल कॉस्ट लीडरशिप, डिफरेंशिएशन और focus.
35.
Overall cost leadership firm सबसे कम प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट्स पाने के लिए काम करती हैं ताकि वे कॉम्पिटिटर्स से कम दामों में बेच सकें और मार्केट शेयर जीत सकें। उन्हें Marketing में कम स्किल की जरूरत है। समस्या यह है कि दूसरी फर्म्स आमतौर पर और भी कम कॉस्ट्स के साथ उनसे मुकाबला करेंगी और उस फर्म को नुकसान पहुंचाएंगी जिसने अपना पूरा भविष्य कॉस्ट पर टिका रखा है। डिफरेंशिएशन बिजनेस ऐसे इंपॉर्टेंट कस्टमर बेनिफिट एरिया में बेहतरीन परफॉर्मेंस पाने पर ध्यान देती है जिसे मार्केट के बड़े हिस्से में वैल्यू दी जाती है। जो फर्म क्वालिटी लीडरशिप चाहती है उसे मसलन सबसे अच्छे कंपोनेंट्स से प्रोडक्ट्स बनाने होंगे, उनको कुशलता से जोड़ना होगा, उनका ध्यान से इंस्पेक्शन करना होगा और उनकी क्वालिटी को इफेक्टिवली कम्युनिकेट करना होगा। फोकस बिजनेस एक या एक से ज्यादा छोटे मार्केट सेगमेंट्स पर ध्यान देती है, उनको गहराई से जानती है और टारगेट सेगमेंट के भीतर या तो कॉस्ट लीडरशिप अपनाती है या डिफरेंशिएशन अपनाती है। ऑनलाइन एयर ट्रैवल इंडस्ट्री ने इन तीनों स्ट्रैटेजीज का एक अच्छा उदाहरण दिया है। ट्रैवलोसिटी ने डिफरेंशिएशन स्ट्रैटेजी अपनाई है जिसमें ट्रैवलर को सर्विसेज की सबसे बड़ी रेंज दी जाती है। लोएस्ट फेयर ने लिजर ट्रैवल मार्केट के लिए लोएस्ट कॉस्ट स्ट्रैटेजी अपनाई है और लास्ट मिनट ने एक नीश स्ट्रैटेजी अपनाई है जिसमें उन ट्रैवलर्स पर फोकस किया है जिनके पास बहुत कम नोटिस पर ट्रैवल करने का फ्लेक्सिबिलिटी होता है। कुछ कंपनीज एक हाइब्रिड अप्रोच का इस्तेमाल करती हैं। पोर्टर के अनुसार कंपीटिंग फर्म्स जो एक ही स्ट्रैटेजिक ग्रुप का हिस्सा हैं, वे एक ही स्ट्रैटेजी को एक ही टारगेट मार्केट के लिए इस्तेमाल करते हैं।
छत्तीस जो फर्म स्ट्रैटेजी को सबसे अच्छे तरह से लागू करती है, वह सबसे ज्यादा प्रॉफिट्स कमाएगी। सर्किट सिटी का बिजनेस खत्म हो गया क्योंकि यह कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में सबसे कम कॉस्ट वाली, लोगों द्वारा सबसे ज्यादा वैल्यू पाने वाली या कोई मार्केट सेगमेंट सर्व करने में सबसे बेहतरीन कंपनी के रूप में नहीं उभरी थी। पोर्टर ऑपरेशनल इफेक्टिवनेस और स्ट्रैटेजी के बीच अंतर करता है। ऑपरेशनल इफेक्टिवनेस को कॉम्पिटिटर्स जल्दी से बेंचमार्किंग और दूसरे टूल्स के इस्तेमाल से कॉपी कर सकते हैं, इस प्रकार ऑपरेशनल इफेक्टिवनेस के एडवांटेज को कम कर देते हैं। दूसरी तरफ स्ट्रैटेजी है एक यूनिक और वैल्यूएबल पोजीशन बनाना जिसमें एक्टिविटीज का एक अलग सेट शामिल हो। कोई कंपनी क्लेम कर सकती है कि उसके पास स्ट्रैटेजी है जब वह राइवल से अलग एक्टिविटीज करती है या उसी जैसी एक्टिविटीज को अलग तरीकों से करती है।
Strategic alliances.
यहां तक कि बड़ी कंपनीज एट टी, फिलिप्स और स्टारबक्स अक्सर लीडरशिप नहीं पा सकती, चाहे नेशनल लेवल पर या ग्लोबल लेवल पर, बिना डोमेस्टिक या मल्टीनेशनल कंपनीज के साथ अलायंसेस बनाए जो उनकी कैपेबिलिटीज और रिसोर्सेज को कॉम्प्लीमेंट या लेवरेज करती हों। सिर्फ दूसरे देश में बिजनेस करने के लिए शायद फर्म को अपने प्रोडक्ट का लाइसेंस देना पड़े, लोकल फर्म के साथ जॉइंट वेंचर बनाना पड़े या डोमेस्टिक कंटेंट की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए लोकल सप्लायर्स से खरीदना पड़े। कई फर्म्स ने ग्लोबल स्ट्रैटेजिक नेटवर्क्स विकसित किए हैं और जीत उन्हें मिलेगी जो बेहतर नेटवर्क बनाए। स्टार अलायंस में 27 एयरलाइंस शामिल हैं, जिनमें Lufthansa, United Airlines, Singapore Airlines, Air New Zealand और साउथ अफ्रीका एयरवेज भी हैं। यह एक बहुत बड़ी ग्लोबल पार्टनरशिप है जो एक सौ तिरानवे देशों में ट्रैवलर्स को सैकड़ों जगहों पर लगभग सीमलेस कनेक्शंस देती है।
37.
कई स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप्स मार्केटिंग अलायंसेस का रूप लेती हैं। ये चार मुख्य कैटेगरीज में बांटी जा सकती हैं। प्रोडक्ट या सर्विस अलायंसेस। एक कंपनी दूसरी को अपना प्रोडक्ट बनाने के लिए लाइसेंस देती है या दो कंपनीज अपने कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट्स को या एक नए प्रोडक्ट को मिलकर मार्केट करती हैं। क्रेडिट कार्ड इंडस्ट्री कार्ड्स का कॉम्प्लिकेटेड कॉम्बिनेशन है जो बैंक्स जैसे Bank of America, credit card companies जैसे वीज़ा और एफिनिटी कंपनीज जैसे एयरलाइंस से मिलकर बना है और वे मिलकर इन्हें मार्केट करते हैं। प्रमोशनल अलायंसेस। एक कंपनी दूसरी कंपनी के प्रोडक्ट या सर्विस के लिए प्रमोशन करने की सहमति देती है। 2011 में वाइब अर्बन म्यूजिक और लाइफस्टाइल मैगजीन ने हुप इट अप के साथ प्रमोशनल अलायंस का ऐलान किया था। यह दुनिया का सबसे बड़ा पार्टिसिपेटरी तीन ऑन तीन बास्केटबॉल टूर्नामेंट प्रोग्राम है जिसमें 35 सिटीज में मुकाबले होते हैं। इस प्लेटफॉर्म पार्टनरशिप में शामिल था Vibe digital, Vibe city guide app, editorial coverage और वाइब में प्रमोशन और बहुत ज्यादा इंटीग्रेटेड सोशल मीडिया कैंपेन। देश भर के सभी hoop it up live events में वाइब की मजबूत उपस्थिति भी थी।
38.
लॉजिस्टिक्स अलायंसेस। एक कंपनी दूसरी कंपनी के प्रोडक्ट के लिए लॉजिस्टिकल सर्विसेज देती है।
वार्नर म्यूजिक ग्रुप और सब पॉप रिकॉर्ड्स ने अल्टरनेटिव डिस्ट्रीब्यूशन अलायंस नाम का एक जॉइंट वेंचर बनाया उन्नीस सौ तिरानवे में ताकि इंडिपेंडेंट लेबल्स के रिकॉर्ड्स डिस्ट्रीब्यूट और मैन्युफैक्चर किए जा सकें। यूनाइटेड स्टेट्स में फिजिकल और डिजिटल दोनों प्रोडक्ट्स के डिस्ट्रीब्यूशन के मामले में अग्रणी इंडी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है। प्राइसिंग कोलैबोरेशंस, एक या एक से ज्यादा कंपनीज एक खास प्राइसिंग कोलैबोरेशन में शामिल होती हैं। होटल और रेंटल कार कंपनीज अक्सर म्यूचुअल प्राइस डिस्काउंट्स देती हैं। कंपनीज को रचनात्मक तरीके से ऐसे पार्टनर्स खोजने के बारे में सोचना चाहिए जो उनकी स्ट्रेंथ्स को कॉम्प्लीमेंट करें और उनकी वीकनेसेस को ऑफसेट करें। वेल मैनेज्ड अलायंसेस कंपनीज को कम कॉस्ट में ज्यादा सेल्स इंपैक्ट पाने में मदद करते हैं। स्ट्रैटेजिक अलायंसेस को समृद्ध रखने के लिए कॉरपोरेशंस ने ऐसे ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर्स विकसित करने शुरू कर दिए हैं जो उनको सपोर्ट करें और कई कंपनीज पार्टनरशिप्स बनाने और मैनेज करने की क्षमता को एक कोर स्किल, जिसे पार्टनर रिलेशनशिप मैनेजमेंट पीआरएम कहा जाता है, मानने लगी हैं। कई सालों तक एक्विजिशंस के जरिए तथा दो दर्जन कंपनीज में इंटरेस्ट खरीद कर बढ़ने के बाद दुनिया के सबसे बड़े वायरलेस टेलीकॉम ऑपरेटर वोडाफोन ने अपने मौजूदा एसेट्स का लाभ उठाने में अपनी मदद करने के लिए बाहर पार्टनर्स को देखना शुरू कर दिया है।
Vodafone.
ज्यादा इनोवेशन और ग्रोथ पाने के लिए लंदन में स्थित वोडाफोन ने ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर और ओपन प्लेटफॉर्म्स को अपनाया है, जिसकी वजह से यह दूसरों की क्रिएटिविटी और स्किल्स का फायदा उठा पाती है। वोडाफोन के वेब पोर्टल बिटवाइन के जरिए एमेच्योर या प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर डेवलपर्स किसी भी नेटवर्क पर अपने लेटेस्ट मोबाइल एप्लीकेशंस बना और टेस्ट कर सकते हैं, केवल वोडाफोन के ही नेटवर्क पर नहीं। हालांकि ये डेवलपर्स इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को अपने पास रखते हैं, वोडाफोन को लेटेस्ट ट्रेंड्स का पता जल्दी चल जाता है और यह सुनिश्चित हो जाता है कि इनोवेशंस उसके नेटवर्क के कंपैटिबल हों। कुछ नए ऐप्स में शामिल हैं रियल टाइम ट्रेन अराइवल्स और डिपार्चर्स, मूवी शो टाइम्स और एक अमेजॉन डॉट कॉम विजेट जिसमें पर्सनलाइज्ड डिटेल्स हों। तीस देशों में 404 मिलियन कस्टमर्स के साथ इस 46 पाउंड बिलियन कंपनी को इच्छुक कॉर्पोरेट पार्टनर्स से मदद पाने में कोई परेशानी नहीं हुई है। डेल ने वोडाफोन के साथ मिलकर ऐसे लैपटॉप्स और लो प्राइस्ड नेटबुक्स को डिजाइन किया है जिनमें वोडाफोन के नेटवर्क्स पर built in wireless broadband access होता है। सिर्फ पार्टनरशिप बनाने की जगह कोई फर्म शायद दूसरी फर्म को एक्वायर करना चाहे। क्राफ्ट ने कैडबरी को 2010 में एक्वायर किया। इसका एक कारण था भारत जैसे इमर्जिंग मार्केट्स में कैडबरी की गहरी पैठ, जहां क्राफ्ट की उतनी मजबूत उपस्थिति नहीं थी। इस एक्विजिशन से क्राफ्ट एक रीस्ट्रक्चरिंग करने और अपने Businesses को दो कंपनीज में बांटने में भी सफल हुई, एक जिसका ध्यान ग्रोसरी प्रोडक्ट्स पर था और दूसरी स्नैक फूड्स पर।
40. Program formulation and implementation.
एक अच्छे Marketing स्ट्रैटेजी को भी खराब इंप्लीमेंटेशन से खत्म किया जा सकता है।
अगर यूनिट ने टेक्नोलॉजिकल लीडरशिप पाने का निश्चय किया है तो उसे अपना आर डी डिपार्टमेंट मजबूत करना होगा, टेक्नोलॉजिकल इंटेलिजेंस इकट्ठा करना होगा, अग्रणी प्रोडक्ट्स विकसित करने होंगे, अपने टेक्निकल सेल्स फोर्स को ट्रेनिंग देनी होगी और अपनी टेक्नोलॉजिकल लीडरशिप को कम्युनिकेट करना होगा। एक बार मार्केटर्स के Marketing प्रोग्राम्स बना लिए जाने के बाद उन्हें इनके कॉस्ट्स अनुमान लगाने होंगे। क्या किसी खास ट्रेड शो में पार्टिसिपेट करना लाभदायक रहेगा? क्या एक और सेल्स पर्सन अपॉइंट करने से कमाई बढ़ेगी? Activity based cost accounting ABC, जिसके बारे में चैप्टर पांच में ज्यादा बताया गया है, इसमें मदद कर सकती है कि हर Marketing प्रोग्राम कॉस्ट को जस्टिफाई करने के लिए जरूरी रिजल्ट्स दे पाएगा या नहीं।
Stakeholder satisfaction.
आज के Businesses यह मानते हैं कि जब तक वे दूसरे stakeholders, customers, employees, suppliers, distributors को नहीं बढ़ाते हैं, हो सकता है कि वे स्टॉक होल्डर्स के लिए पर्याप्त लाभ नहीं कमा पाए। कोई कंपनी अपने कस्टमर्स को बहुत खुश करना चाहे, अपने एम्प्लॉयीज के लिए अच्छा काम करना चाहे और अपने सप्लायर्स को एक निश्चित स्तर तक संतुष्ट रखना चाहे, इसे कोई भी स्टेक होल्डर ग्रुप के साथ ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए जिससे उनमें दूसरे ग्रुप्स के मुकाबले मिल रहे ट्रीटमेंट को लेकर नाइंसाफी की भावना आ जाए।
42.
स्टेक होल्डर ग्रुप्स के बीच में एक गतिशील, डायनामिक संबंध होता है। एक चतुर कंपनी एक हाई लेवल का एम्प्लॉय सेटिस्फैक्शन तैयार करती है, जिससे अधिक एफर्ट मिलता है, जिससे बेहतर क्वालिटी के प्रोडक्ट्स और सर्विसेज बनते हैं, इससे अधिक कस्टमर सेटिस्फैक्शन मिलता है, जिससे रिपीट बिजनेस अधिक होता है, जिससे उच्च ग्रोथ और प्रॉफिट्स होते हैं, इससे हाई स्टॉक होल्डर सेटिस्फैक्शन मिलता है, जिससे अधिक इन्वेस्टमेंट आता है, इत्यादि। इस सद्भावपूर्ण चक्र, वर्चुअस सर्कल से प्रॉफिट्स और ग्रोथ प्राप्त होती है। मैकिन्सी कंपनी का मानना है कि सक्सेसफुल बिजनेस प्रैक्टिस में स्ट्रैटेजी सात एलिमेंट्स में से सिर्फ एक है और ये सभी एलिमेंट्स एस अक्षर से शुरू होते हैं। तैंतालीस पहले तीन स्ट्रैटेजी, स्ट्रक्चर और सिस्टम्स को सक्सेस का हार्डवेयर माना जाता है। अगले चार स्टाइल, स्किल्स, स्टाफ और शेयर्ड वैल्यूज इसका सॉफ्टवेयर हैं। पहला सॉफ्ट एलिमेंट स्टाइल का अर्थ है कि कंपनी के एम्प्लॉयज सोचने और व्यवहार करने के समान तरीके साझा, शेयर करें। दूसरे एलिमेंट स्किल्स का अर्थ है कि एम्प्लॉयज के पास कंपनी के स्ट्रैटेजी को लागू करने के लिए जरूरी स्किल्स हों। स्टाफिंग का अर्थ है कि कंपनी ने कैपेबल लोगों को काम पर रखा हो, उन्हें अच्छे से प्रशिक्षित किया हो और उन्हें सही काम दिए हों। चौथा एलिमेंट शेयर्ड वैल्यूज का अर्थ है कि एम्प्लॉयज समान गाइडिंग वैल्यूज को शेयर करें। जब ये एलिमेंट्स मौजूद होते हैं तो कंपनीज अमूमन स्ट्रैटेजी को लागू करने में अधिक सफल होती हैं।
Businesses एक नई दिशा बनाना। निरंतर समृद्धि या यहाँ तक कि अस्तित्व इस बात पर निर्भर हो सकता है कि एक फर्म कितनी तेजी से और प्रभावी रूप से एक नई दिशा बना पाती है। इन एग्जाम्पल्स पर गौर करें। कंज्यूमर्स द्वारा स्मार्टफोन्स का अधिकाधिक इस्तेमाल डायरेक्शंस और मैप्स के लिए करने के कारण जीपीएस डिवाइसेस की सबसे बड़ी मेकर गार्मिन ने पाया कि सेल्स तेजी से गिर रही है। इसका सोल्यूशन था ऑटोमेकर्स के साथ पार्टनरशिप करने पर ध्यान देना ताकि जीपीएस सिस्टम्स को डैशबोर्ड के कमांड सेंटर्स में लगाया जा सके। इसकी सेलिंग पॉइंट्स यह हैं कि ज़्यादातर स्मार्टफोन्स ड्राइविंग के दौरान इस्तेमाल करने के लिए ऑप्टिमाइज्ड नहीं होती हैं और इस तरह व्हील के पीछे इस्तेमाल करना डेंजरस है। गार्मिन ने अपनी भी एक ऐप बनाई है जो स्मार्टफोन्स के लिए अवेलेबल है। जब डो केमिकल ने पाया कि इसकी कमोडिटी केमिकल स्ट्रैटेजी अब लाभदायक नहीं थी, नए सीईओ एंड्रू लिवरी ने कंपनी का फोकस ऐसे unique, innovative high margin products पर लगाने का निर्णय लिया जैसे सोलर शिंगल्स। डो का इरादा चार मेन ट्रेंड्स पर ध्यान देने का था, क्लीन एनर्जी, हेल्थ और न्यूट्रिशन, इमर्जिंग वर्ल्ड में कंज्यूमरिज्म और इंफ्रास्ट्रक्चर। इन चार एरियाज में आर डी इन्वेस्टमेंट्स पांच वर्षों में नौ डॉलर बिलियन थी। अमेजॉन के किंडल, एप्पल के आईपैड और दूसरे टैबलेट प्रोडक्ट्स की बहुत ज्यादा सफलता ने बुक वर्ल्ड को बिल्कुल उलट पुलट दिया है। बुक स्टोर्स, लाइब्रेरीज और पब्लिशर्स ये सभी मान रहे हैं कि किसी बुक की सेल और डिलीवरी अब केवल एक डाउनलोड दूर है। लाइब्रेरीज ई रीडर्स को लेंड कर रही हैं और साथ ही ई बुक्स को भी स्टॉकिंग कर रही हैं। जब ड्यू डेट आती है तो बुक गायब हो जाती है। टेक्स्ट बुक मार्केट को नई एंट्री से बदला जा रहा है, जैसे फ्लैट वर्ल्ड नॉलेज द्वारा, जिसमें कस्टमाइजेबल डिस्काउंट टेक्स्ट दी जाती हैं। कुछ स्कूल्स में फ्री ई टेक्स्ट बुक्स यूजर्स को पेज बाय पेज स्क्रॉल करने, हाईलाइट और एनोटेट करने और क्लासमेट्स और इंस्ट्रक्टर्स के साथ कमेंट्स शेयर करने देती हैं। कुछ स्टूडेंट्स ई टेक्स्ट बुक का पेपर वर्जन भी खरीद लेते हैं। एक स्टूडेंट कहता है, जब मैं ई टेक्स्ट बुक का इस्तेमाल कर रहा होता हूं तो ईमेल चेक करने, ग्रेड्स चेक करने या फेसबुक चेक करने का लोभ होता है। फीडबैक और कंट्रोल। कंपनी की स्ट्रैटेजिक फिट और एनवायरनमेंट के बीच का सामंजस्य अनिवार्य रूप से खत्म हो जाएगा क्योंकि मार्केट एनवायरनमेंट कंपनी के साथ एस से ज्यादा तेजी से बदलता है। इस तरह कंपनी एफिशिएंट रह सकती है लेकिन इफेक्टिवनेस खो सकती है। पीटर ड्रकर ने बताया था कि to do things right efficient होने से ज्यादा महत्वपूर्ण है to do the right thing effective होना। हालांकि सबसे सक्सेसफुल कंपनीज दोनों में ही एक्सेलेंट होती हैं। एक बार ऑर्गेनाइजेशन किसी बदले हुए एनवायरनमेंट के हिसाब से जवाब देने में असफल रहता है, उसके लिए अपनी खोई हुई पोजीशन को फिर से पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। ऑर्गेनाइजेशंस, खास तौर पर बड़े ऑर्गेनाइजेशंस, इनर्शिया के अधीन होते हैं।
हर चीज को एडजस्ट किए बिना इसके एक हिस्से को बदलना मुश्किल है। फिर भी ऑर्गेनाइजेशंस को बदला जा सकता है दृढ़ नेतृत्व, स्ट्रॉन्ग लीडरशिप के जरिए, और अच्छा है कि यह बदलाव किसी क्राइसिस के पहले कर दिया जाए। ऑर्गेनाइजेशनल हेल्थ की कुंजी है बदलते हुए एनवायरनमेंट की जांच करने की इच्छा होना और नए गोल्स और व्यवहारों को अपनाना। Marketing insight businesses charting a new direction में बताया गया है कि किस तरह अलग अलग कंपनीज और इंडस्ट्रीज नए Marketing रियलिटीज के हिसाब से खुद को बदल रही हैं, जिससे उनकी किस्मत बदल गई है। Marketing प्लान का स्वभाव और उसमें शामिल चीजें। अपने से ऊपर के स्तरों पर बनाए गए प्लान्स के दायरे में काम करते हुए मार्केटिंग मैनेजर्स अलग अलग प्रोडक्ट्स, लाइंस, ब्रांड्स, चैनल्स या कस्टमर ग्रुप्स के लिए एक Marketing प्लान लेकर आते हैं। Marketing प्लान एक रिटन डॉक्यूमेंट होता है जिसमें यह बताया जाता है कि मार्केटर ने मार्केट प्लेस के बारे में क्या सीखा और यह भी बताया जाता है कि फर्म अपने Marketing ऑब्जेक्टिव्स तक पहुंचने के लिए क्या प्लान्स बना रही है। 45 इसमें Marketing प्रोग्राम्स के लिए टैक्टिकल गाइडलाइंस और प्लानिंग पीरियड में फाइनेंशियल एलोकेशंस बताए जाते हैं।
46.
Marketing प्लान Marketing प्रोसेस के सबसे महत्वपूर्ण आउटपुट्स में से एक है। यह ब्रांड, प्रोडक्ट या कंपनी के लिए डायरेक्शन और फोकस देता है। यह ऑर्गेनाइजेशन के अंदर और बाहर की कॉन्स्टिट्यूएंट्स को उनके Marketing गोल्स के बारे में और इन गोल्स को किस तरह पाया जा सकता है इसके बारे में जानकारी देता है और मोटिवेट करता है। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस फंडरेजिंग और आउटरीच के लिए Marketing प्लान्स का इस्तेमाल करती हैं और गवर्नमेंट एजेंसीज इसका इस्तेमाल करती हैं न्यूट्रिशन के बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करने और टूरिज्म को एंकरेज करने में। बिजनेस प्लान से कम स्कोप होने के कारण Marketing प्लान में लिखा होता है कि स्पेसिफिक Marketing स्ट्रैटेजीज और टैक्टिक्स के जरिए ऑर्गेनाइजेशन अपने स्ट्रैटेजिक ऑब्जेक्टिव्स को कैसे पाएगी तथा इसमें कस्टमर को प्रारंभिक बिंदु माना जाता है। यह दूसरे डिपार्टमेंट्स के प्लान से भी जुड़ा होता है। मान लें कि किसी Marketing प्लान में सालाना दो लाख यूनिट्स बेचना है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को इतने यूनिट्स बनाने के लिए तैयार होना होगा, फाइनेंस को एक्सपेंसेस के लिए फंडिंग करनी होगी, ह्यूमन रिसोर्सेज को स्टाफ के लिए हायर और ट्रेन करने को तैयार होना होगा, वगैरह। ऑर्गेनाइजेशन के सही स्तर पर सपोर्ट और रिसोर्सेज न होने से कोई भी Marketing प्लान कामयाब नहीं हो सकता है। Marketing एग्जीक्यूटिव्स का कहना है कि आजकल Marketing प्लान्स में सबसे आम शॉर्टकमिंग्स होती हैं, उनमें रियलिज्म की कमी, कंपिटिटिव एनालिसिस का कम होना और शॉर्ट रन फोकस होना। Marketing प्लान्स बनाने में पूछे जाने वाले सवालों के लिए देखें marketing memo, marketing plan criteria. Marketing plan का मूल्यांकन करने के लिए कुछ सवाल। क्या प्लान सिंपल और सक्सिंक्ट, संक्षिप्त है? क्या इसे समझना आसान है और इस पर कार्रवाई करना आसान है? क्या यह अपने कंटेंट को साफ तौर पर और प्रैक्टिकल तरीके से कम्युनिकेट करता है? क्या यह जरूरत से ज्यादा लंबा तो नहीं है? क्या प्लान कंप्लीट है? क्या इसमें सभी जरूरी एलिमेंट्स शामिल हैं? क्या इसमें सही ब्रेड्थ, विस्तार और डेप्थ, गहराई है?
कंप्लीटनेस एवं बहुत सारी डिटेल के बीच तथा सिंप्लिसिटी और क्लियर फोकस के बीच सही संतुलन को हासिल करना अक्सर अच्छे से बनाए गए Marketing प्लान की कुंजी होता है।
क्या प्लान स्पेसिफिक है?
क्या इसके ऑब्जेक्टिव्स कंक्रीट और मेजरेबल हैं?
क्या इससे एक्शन के लिए स्पष्ट रास्ता मिलता है? क्या इसमें स्पेसिफिक एक्टिविटीज हैं और हर एक्टिविटी के लिए specific date of completion, specific person responsible और स्पेसिफिक बजट है? क्या प्लान रियलिस्टिक है? क्या सेल्स गोल्स, एक्सपेंस बजट्स और माइलस्टोन डेट्स रियलिस्टिक हैं?
क्या संभावित कॉन्सर्न्स और ऑब्जेक्शंस को बताने के लिए फ्रैंक और ऑनेस्ट सेल्फ क्रिटिक की गई है? Marketing प्लान के कंपोनेंट्स। ज्यादातर Marketing प्लान्स में पाँच से लेकर पचास पेजेस तक में एक साल का समय कवर किया जाता है। छोटे Businesses ज्यादा छोटा या इनफॉर्मल Marketing प्लान बना सकते हैं। कॉरपोरेशंस को आमतौर पर बहुत ही स्ट्रक्चर्ड डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं। प्लान के हर हिस्से का काफी डिटेल में वर्णन होना चाहिए। कुछ कंपनीज अपने Marketing प्लान को इंटरनल वेबसाइट पर पोस्ट करती हैं ताकि सभी इसे देख सकें और चेंजेस पर मिलकर काम कर सकें। एक Marketing प्लान में अमूमन ये सेक्शंस होते हैं।
एग्जीक्यूटिव summary और table of contents, situation analysis.
इस सेक्शन में सेल्स, कॉस्ट्स, मार्केट, कॉम्पिटिटर्स और मैक्रो एनवायरनमेंट पर रेलेवेंट बैकग्राउंड डेटा दिया होता है। हम मार्केट को कैसे डिफाइन करते हैं, यह कितना बड़ा है और कितनी तेजी से बढ़ रहा है, रेलेवेंट ट्रेंड्स और क्रिटिकल इश्यूज क्या हैं। फर्म्स इस सारी जानकारी का इस्तेमाल करेंगी एक स्वॉट एनालिसिस करने के लिए।
Marketing strategy.
यहां marketing manager मिशन, Marketing और फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स को बताता है और साथ ही मार्केट ऑफरिंग को भी जिसे उन नीड्स को पूरा करना है जो उसे सेटिस्फाई करनी है, और कॉम्पिटिटिव पोजिशनिंग को भी बताता है। इस सब में दूसरे एरियाज जैसे परचेसिंग, मैन्युफैक्चरिंग, सेल्स, फाइनेंस और ह्यूमन रिसोर्सेज से भी इनपुट्स चाहिए होते हैं।
Marketing tactics.
यहां मार्केटिंग मैनेजर उन Marketing एक्टिविटीज का खाका खींचता है जो Marketing स्ट्रैटेजी को लागू करने के लिए ली जाएंगी। प्रोडक्ट और सर्विस ऑफरिंग सेक्शन में की एट्रीब्यूट्स और बेनिफिट्स को बताया जाता है जो टारगेट कस्टमर्स को अपील करेंगे। प्राइसिंग सेक्शन में जनरल प्राइस रेंज को बताया जाता है और यह भी कि कैसे यह अलग अलग तरह के कस्टमर्स या चैनल्स के लिए बदल सकती है। इंसेंटिव्स या डिस्काउंट प्लान्स भी इसमें शामिल होते हैं। चैनल सेक्शन में डिस्ट्रीब्यूशन के अलग अलग रूपों का ओवरव्यू दिया जाता है, जैसे डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। कम्युनिकेशन सेक्शन में आमतौर पर जनरल मैसेज और मीडिया स्ट्रैटेजी के बारे में हाई लेवल गाइडेंस दी जाती है। फर्म्स अक्सर एक अलग कम्युनिकेशन प्लान बनाएंगी ताकि एजेंसीज या दूसरे मीडिया पार्टनर्स को जरूरी डिटेल दी जा सके जिससे कम्युनिकेशन प्रोग्राम को प्रभावी तरीके से डिजाइन किया जा सके।
Financial projections.
फाइनेंशियल प्रोजेक्शंस में शामिल हैं सेल्स फोरकास्ट, एक्सपेंस फोरकास्ट और ब्रेक इवन एनालिसिस। रेवेन्यू की तरफ महीने के हिसाब से फोरकास्टेड सेल्स वॉल्यूम और प्रोडक्ट कैटेगरी होती है और एक्सपेंस की तरफ Marketing की एक्सपेक्टेड कॉस्ट्स होती हैं जिन्हें और भी छोटी कैटेगरीज में बांट दिया जाता है।
ब्रेक इवन एनालिसिस में यह अनुमान लगाया जाता है कि मंथली फिक्स्ड कॉस्ट्स और average per unit variable costs को ऑफसेट करने के लिए फर्म को हर महीने कितने यूनिट्स बेचने होंगे या कितने वर्ष लगेंगे। प्रॉफिट का अनुमान लगाने के लिए ज़्यादा कॉम्प्लेक्स मेथड है रिस्क एनालिसिस। यहाँ हम एक अज्यूम्ड Marketing एनवायरनमेंट और Marketing स्ट्रैटेजी के तहत प्लानिंग पीरियड में प्रॉफिटेबिलिटी को प्रभावित करने वाले हर अनसर्टेन वेरिएबल के लिए तीन अनुमान, ऑप्टिमिस्टिक, पेसिमिस्टिक और मोस्ट लाइकली पाते हैं। कंप्यूटर पॉसिबल आउटकम्स को सिमुलेट करता है और एक डिस्ट्रीब्यूशन निकालता है जिसमें रेट्स ऑफ रिटर्न का रेंज होता है और उनकी प्रोबेबिलिटीज होती हैं।
Implementation controls.
आखिरी सेक्शन में प्लान के इंप्लीमेंटेशन की मॉनिटरिंग और उसे एडजस्ट करने के कंट्रोल्स का खाका दिया जाता है। आमतौर पर इसमें हर महीने या क्वार्टर के गोल्स और बजट होते हैं ताकि मैनेजमेंट हर पीरियड के रिजल्ट्स को रिव्यू कर सके और ज़रूरत होने पर करेक्टिव एक्शन ले सके। रिसर्च का रोल। मार्केटर्स को एनवायरनमेंट, कंपटीशन और चुने गए मार्केट सेगमेंट्स के बारे में अप टू डेट इंफॉर्मेशन चाहिए होती है। अक्सर करंट Marketing सिचुएशन का मूल्यांकन करने के लिए इंटरनल डेटा का एनालिसिस शुरुआती बिंदु होता है, जिसे Marketing इंटेलिजेंस और उस ओवरऑल मार्केट की जांच करने वाले रिसर्च से सपोर्ट मिलता है, जिसमें कंपटीशन, की इश्यूज, थ्रेट्स और अपॉर्चुनिटीज के बारे में जानकारी होती है। जैसे जैसे प्लान लागू होता है, मार्केटर्स ऑब्जेक्टिव्स की तरफ बढ़ने वाली प्रोग्रेस को मापने और उन एरियाज को समझने के लिए रिसर्च का इस्तेमाल करते हैं जहां सुधार की जरूरत है। आखिर में Marketing रिसर्च से मार्केटर्स अपने कस्टमर्स की रिक्वायरमेंट्स, एक्सपेक्टेशंस, परसेप्शंस, सेटिस्फैक्शन और लॉयल्टी के बारे में ज़्यादा जान पाते हैं। इस प्रकार Marketing प्लान में इसकी रूपरेखा होनी चाहिए कि Marketing रिसर्च कब की जाएगी, कैसे की जाएगी और फाइंडिंग्स को कैसे इस्तेमाल किया जाएगा। रिलेशनशिप्स का रोल। यद्यपि Marketing प्लान बताता है कि कंपनी प्रॉफिटेबल कस्टमर रिलेशनशिप्स को कैसे बनाएगी और रखेगी, यह इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों रिलेशनशिप्स को प्रभावित करता है। सबसे पहले यह प्रभावित करता है कि Marketing स्टाफ आपस में और दूसरे डिपार्टमेंट्स के साथ कैसे काम करेंगे ताकि वैल्यू दी जा सके और कस्टमर्स को सेटिस्फाई किया जा सके। दूसरा, यह प्रभावित करता है कि कंपनी प्लान के ऑब्जेक्टिव्स को पाने के लिए सप्लायर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स और पार्टनर्स के साथ कैसे काम करती है। तीसरा, यह कंपनी के दूसरे स्टेक होल्डर्स के साथ डीलिंग्स को प्रभावित करता है, जिनमें शामिल हैं गवर्नमेंट रेगुलेटर्स, मीडिया और विस्तृत तौर पर कम्युनिटी। Marketing प्लान से Marketing एक्शन तक। मार्केटर्स इंप्लीमेंटेशन डेट से काफी पहले प्लानिंग शुरू कर देते हैं ताकि marketing research, analysis, management review और डिपार्टमेंट्स के बीच कोऑर्डिनेशन के लिए समय मिल सके। जैसे जैसे हर एक्शन प्रोग्राम शुरू होता है, वे चल रहे रिजल्ट्स की देखरेख करते हैं, प्लान से किसी भी डेविएशन की जांच करते हैं और जरूरत होने पर करेक्टिव स्टेप्स लेते हैं।
कुछ कंटिजेंसी प्लान्स बनाते हैं। मार्केटर्स को किसी भी समय Marketing प्लान्स को अपडेट और अडैप्ट करने के लिए तैयार रहना चाहिए। Marketing प्लान में आमतौर पर बजट्स, स्केड्यूल्स और Marketing मेट्रिक्स का खाका मिलता है ताकि रिजल्ट्स की मॉनिटरिंग और उनका मूल्यांकन किया जा सके। बजट्स के साथ मार्केटर्स किसी दी हुई पीरियड के लिए प्लान्ड और एक्चुअल एक्सपेंडिचर्स को कंपेयर कर सकते हैं। स्केड्यूल्स बताते हैं कि टास्क्स कब पूरे होने चाहिए थे और वे असल में कब पूरे हुए थे। Marketing मेट्रिक्स Marketing प्रोग्राम्स के असली आउटकम्स को देखता है ताकि पता चल सके कि कंपनी अपने ऑब्जेक्टिव्स की तरफ बढ़ रही है या नहीं, जैसा कि हम चैप्टर चार में चर्चा करेंगे।